प्यारे वद्यार्थियों मैं थोड़ा सब्दा अपने यूटूब चैनल ते बहुत बहुत स्वागित करना है असी आज दी इस वीडियो दे विच पीएस पीसेल ने जो एलम दा जो अग्जाम कंड़ेक्ट करूआ गया इसी दो नमबर दो हुजार बाई नो जो एलम दा एक्जाम कंड़ेक्ट करूआ गया इसी उस दो जो कोशन पेपर है वो शियर कर जा रहे है यह जो कोशन पेपर है यह काफी हैलप फुल रहेगा जेड़े कैंडिडेट इस विले लाइन मैन अपरिंट्शिप दी त्यारी कर रहे हैं और इस तरह नो इसे विच जो कोशन दा लेवल है वो पता चलेगा अभी किस तरह न दा जो लेवल है पीज़ पीच लेवल है तो विडियो शुरू करने तो पहलेगा अगर तो चैनल दे ना वे यह हैं तक चैनल नो सब्सक्राइब नहीं किता ता प्लीस पहला चैनल नो सब्सक्राइब करो देशे नाल बेल आइकन प्रेस करो ताकि हारी इंफर्मेटिव वीडियो तो नोटिफिकेशन थोड़े तक सब तो पहला पहुंच सके अगर तो वीडियो अच्छी लगे ते वीडियो लाइक और शेयर जरूर करना इसे नाली कोशन नंबर पहला है जो तुसी सक्रीन दिख सकते हो कि दित्ता होया साइन बोर्ड यह जो साइन बोर्ड तुसी दिख रहे हो PPE देशबंद विच हेठा दित्तेयां विच्चों किस अर्थनों दरसांदा है PPE होगया, Personal Protecting Equipment इसे जो राइट आंसर है गरीण पेन देन टिक भी किता गया है जिद्ते उचित होगे कन्ना दी सुरख्या सबन्दी समान दी वर्तो करनी यह जो साइन बोर्ड यह शो करदा है नेक्स्ट कोशेन नंबर दो है जिसे विच की जे कर एक अर्थिंग सिस्टम विच तिन ओम प्रतिरोध यानि की इर्जिस्टेंस या अजी है दो सिस्टमा नू समान अंतर करम बेद जोडन देना जिड़ा कुल प्रतिरोध है किन्न होएगा आदर्ठिंग सिस्टमक है कि एक जेड़ी अर्जिस्टेंस है वो तिन ओम दिया है अगर असी समान अनतर जोड़ने हैं तिन ओम एक आ जिस्टेंस नू इस जिरी कुल प्रतिरोध जानी कि adult इस इसली तो इससे नाल सबंदिद कोशन काफी सारे डिस्कस कर चुकी है कि जोड़ साट गो समान अंतर ते विच ऑजिस्टेंस हों दिया है असी ओधोना अर्जिस्टेंस नू उपर गुना कर देने है और नीचे ओजिस्टेंस नू असी प्लस कर देने है तो सटेको फार्मुला बन जाना जाना जी 9 तेन गुना तेन बन गया जी 9 तेन जम तेन आगया जी 6 ठीक है शाट गया तेन थी नौ तेन दूनीट छे आगया सटेको तीन वट्टा दो ते तीन वट्टा दोधा मींस किन आगया एक बट्टा जैने कि 1.5 जो तुसी 3 नू दो देना तक्सीम करोगे तो आज़े को आंसर आ लग जाएगा जीरो लग जाना थे पाइंट नहीं दास तो एक इना जाएगा जी वन पॉइंट फाइव वैसे भी करना कि जो तो भी कोई दो और जिस्टेंस असी पैरलल दे विच लगाने हैं तो अगर वह स्पोस्ट करो जिसना सी कहते नहीं कि यह पांच ओम है यह पांच यूज करिये तो इसनों समान अंतर विच अगर इसी इस्टेंस टोटर निकालनी है पांच गुना पांच तले जम आजाएगा उपर किना जाएगे जी पची थले किना आगा जाएगे जी दास ते नों डिवाइड करांगे तो पॉइंट पांज तो टोटल जड़ी इस्टे सुनदीये तो उससाव हो जैंडे再 इसकार इसाज़ा जो आंसर है अनसर एजसर सेकंड विचान इन्यक्षा जो है राइट आंसर आएनाइट नेक्टि नंबर तिन मेजर कर देए किलो बोल्ट पर मिली मेटर देविच डालेक्टिक स्टेंथ है कि जिसना मानलों सा डेकुल एक थीक इंसुलेटेड वायर है इस यह थीकनेस है वह वन एमम है तो इसे विच जिननी वोल्टेज इसे विचों पास होएगी यानि कि वन एमम मोटी पर्थ विचों जिस वोल्टेज जो वोल्टेज इस दी जो इंसुलेशन दी पर्थ नो डेमेज कर देगी ओ इस दी डायलेक्ट्रीक स्टेंग्थ होएगी जहां तुसी एद्दा भी कह सकते हो कि जड़ी सा डेकुल की जड़े तुसी दे मोटी पर्थ है ओ 3.2 KV जड़ी वोल्टेज है ओ सैन कर सक दिये उस दो बाद एक यह इंदिया ब्रेक हो जन दिये ओ जो इंसुलेशन दी जड़ी पर्थ है ओ ब्रेक हो जन दिये तो इस जो राइट आंसर आजेगा ऑप्शन सेकंड आजेगा कि कपैस्टर ते इंसुलेट डाइलेक्टिक स्टेंथ जड़ी है ओ किस दे नाल से बंदीत है कपैस्टर ते इंसुलेटर डाइलेक्टिक स्टेंथ इस दो कपैस्टर ते विच एस अड़ेगोल जड़ा इंसुलेटर मटीरियल होंदा है इस अड़ेगोल कपैस्टर होंदा है ठीक है जी तो इह डिपें केवल इज मेड ऑफ स्टील वायर या स्टील टेप दी जड़ी बनी होंदी है अंडर्गाउंड केबल ओ इस दा जो राइट आंसर आज़ेगी आर्मोरिंग उन्नों की कहने जी आर्मोरिंग अगर मैं दनों एक इस दा अंडर्ग्राउंड केबल डी ड्डिकनार्म दिखाना दो सक्रीन तो एग तुझसी अंडर्ग्राउंड केबल दिख सकते सक्रीन दे जिससे विछ इसा डेकुल कंड़क्टर है इसा डेकुल पेपर इंसुलेशन है उस वाद लैड सीत है उस बाद ए बैड़िंग है और बैड दो बाद एक यह आर्मोरिंग ये आर्मोरिंग है जिडी की स्टील दी बनी हों दिया और इस दे उपपर जिडी लास्ट यह उन्हों से कहना है जी सर्वीं तो इस जो राइट आंसर आना इस कोश्टन दा हो आजेगा जी आर्मोरिंग नेक्स्ट कोश्टन नंबर पांज है जिसे विच की हेठा दित्यां विच्चों केडा कथन ओवरहेड ट्रांसमीशन दे लाई सबंद विच सच है ओवरहेड ट् अंडरगराउंड सिस्टम एक उन्द ओवरहेड सिस्टम पहला की संचार जड़ियां ट्रांसमीशन लाईना विच कोई दखल अंदाजी नहीं होंदी की दसना से की हेठा देते हैं विच केडा कथन ओवरहेड ट्रांसमीशन सिस्टम दे विच सच है तो ए पहला जो पॉइ आंसर ए आजाना की गल्ती नू असानी देना लब्या जान्द है इस फाल्ट नू बड़ी असानी देना लब्या जा सकता है ओबरहेड ट्रांसमीशन लाइन दे विच अंडर्ग्राउंड लाइन दे विच जड़ा फाल्ट लबना बड़ा ही मुश्कल होंदा है तो इस्ता बड़ी असानी देना जड़ा लब सकते है तो नेक्स्ट कोश्ण वेरी वेरी इंपॉर्टनेट है जिससे विच्छे की टैब चेंजिंग टैब चेंजिंग जड़ा ट्रांसमीशन गोब्या त्ना बोड़ रांसमीशन की इंदा किस वस्तिए असी यूस कर सकते हैं ऑग ट् ट्रांस्फार्मर जड़ा यूज करते हैं आउट्पुट वोल्टेज नो चेंज करन दे लई नेक्स्ट कोश्चन है कि जेकर किसे बदल दे करंट यानि कि अल्टर्नेटी करंट एसी करंट जहां तो सी कह सकते हो अल्टर्नेटी करंट दा शीखर पीक वैल्यू जड़ी है और दासंपियर है तो इस ता जड़ा आयाम जिन्हों असी एम्प्लिट्यूड कहने है वो किस दे बराबर होएगा जो दो असी साइन वेव दी करते हैं साइन वेव जड़ी साठी को इसना बन दी है अजने मेक्सिमुम जड़ा ए पॉइंट होंद जड़ा है वो देयसी पीक वैल्यू अंगैं ऐन्होंसी हीज़ी करने हैं वेव किय नीख वैल्यू और इस पॉइंटनी हिंख उन्होंसी कहते हैं इम्प्लिट्यूड मेख गर ङुगर दासंपियर है तो इज़्दा जो amplitude भी किना होएगा हो भी किना होएगा जी 10 ampere एज़्दा जो है राइट आंसर आजएगा option second next question है very very important question है जिससे बीच है कि if each cell shown in figures emf of 2 volt then the voltage of the circuit is equal to ए देखो जी चार सेल लगे दिया है और चारोई सेल जड़े है दो वोल्ट दिया है इस terminal जड़ा positive ते negative terminal है इस दे विच जड़ी है किन्नी voltage होएगी तो इस जो right answer है जी कि आजएगा जी 2 volt क्यों क्योंकि तो आनों सारे नों पता है कि जो parallel दे विच जड़ी voltage है वो सेम रंदी है parallel case दे विच जड़ी voltage है वो सेम रंदी है तो यह जड़े तुसी सेल देख रही हो इस parallel दे विच connect है इस करके इस दी वोल्टेज है वो दो वोल्टी रहेगी अगर आसी जिसना तुसी अपने टार्च विच यां को बेटरी विच जो इस सेल यूण कर देंव ऊसी सेल जिसरे एक सेल दाए positive terminal एक नेगटिव 吏 फिर एक सेल जड़ा positive ठर्मिनल होंदा है तो दूसरा जड़ा negative terminal होंद इससे उन्हों connect कर देंवीं तो एगरसा डेकॉल 1.5 लगाने है श्रक्राइब लगाने हैं तो अगर्ण२ प hedge लगाना है यह 12 फॉर्स्ट ऊप्शन इसर है अले बोल्ट इस जो राइट आंसर है नेक्स्ट कोश्चन है जी कोश्चन नंबर है 9 जिससे विच्च कि जेकर एक बदलबी मातरा जिन्हों ऑसी Alternating Cranks कहसे दे तुसी Alternating Cranks प्रती सेकंड प्रती सेकंड 100 चक्कर पूरा कर दे है ता एक चक्कर पूरा करंदे ले किन्ना करंदे ले लिया गया समा डैश दे बराबर होएगा means कि एक सेकंड दे विच किन्ने चक्कर पूरा करते है जी सो चक्कर तो ही सो चक्कर कहलो यहां revelation कह सकते हो जा चक्कर हो गया जहां गया जी एक किनए पटा की आचेगा जी सो तो नाल की लाग गया 1 इसला घीन्ट तो इकबटा जोदो तुसी एक बटा सो करोगे एक इनना आजाना साड़ेको उपर डेसिमल आजाना जीरो ते एक ए साड़ेको आजेगा नाल लग जेगा जी सेकंड ठीक है जी फिर में एक वरी रिपीट कर देना कोश्चन नो इस जे विच एक सेकंड दे विच जेड़ी चक्कर है ्छिए रेवूलेशन सो बटा सो खैए गाजातर अजेगे एक सेकंड जाना सेकंड – largest number 10 इसे प्रहिए अने क्विच बटा सेकंड कोन घाना जीडर ये नाल दिण जाना कोश्चन सेकंड की एक संड दे में सेकंड की ज़ाना जिख देना Chi नंतेे हैं थे दिनदी कोषण जड़ा कर चुकी है कि यियो नंटी bagus सोचर्कट कंदी के सब्सक्राइब इस एकोल वोल्टीज है और regulation glance ते वोल्टीज एक ही ही लाइन गजाए है लेगल वैजा टेज्क एंगल है ओंगल होंदा जी जीरो तो एक को साइन देना रसी नी शो कर दे ते कोस जीरो दी वैल्यू जड़ी है ओं की ते बराबर होंदी है ती वन तो वन नोसी कहा देना जी यूनिटी पावर फेक्टर इस करके इसा जो राइट आंसर हो आजेगा जी इर्जिस्टीव दो करते हैं इंड़्य करके बरेफ करनट ऑलेअ को ना मचि अरक। पेसिटीव सरकट इसर चपिन्ट हो लीडने आलो शो इत। वोल्टेज है और 90 डिग्री करेंट नालों वोल्टेज नालों जो करेंट आओ लीड करता है तो एकॉर्डिंग टू टैंथ कोशन दे आंसर जो आजेगा अजिस्टीव सरकट जिससे विच जो पावर फेक्टर है यूनुटी पावर फेक्टर है जा तुसी कह सकते हैं पावर कि फॉर्म जञडीबन दिया है प्रमानेंट मेंगनेट मूविंग क्वाइल पर्मानेंट माजट मूविंग क्वाइल ऑसी इस्टूमेड जड़ा यूज सुच तो इनूझ दिसी measurement ढेन की DC voltage और current measure करनुवाज दे आसरे यूज तरय उसे यूज करदे है permanent magnet moving coil instrument और इस थे question वेज़ा सिदसना की जो P है ओखी है permanent P दा मिनिंग है permanent magnet moving coil इस थे फुल फोर्म बन्ज़न दिया है next question नंबर 12 जिस्ट विछ की हिठान दिते विछ केड़ा एम ओ जी डिवाइस द्वारा सही टंग दे नाल माप्या जंदा है एम ओ एधी फुल फ़ाम बंदे जी मगनेक्टिक ओईल लेवल गेज मगनेक्टिक यहनों लिख देने हैं अगर लिखना है यहते हैं लिख देने हैं जी मगनेक्टिक ओईल लेवल गेज गेज यह जो फुल फ़ाम बंदी है और इस जो राइट आंसर है नो किस स्वास्वास से जिड़ा यूज किता जननने एक ट्रांसफार्मर देविच तेल दे पदर दा स्केंत दिननल धाया जननकी से विच्छ सानूं Transformed जो oil है उसे level दा पता चलदा है इसकार जो नाभी है Magnetic oil level Gaze एक तरह दी Gaze है जितनों पता लग सब्यदा है कि टेल दा level है ओ किन्ना है गाद ऑप्चन 3 जो है राइट आंसर है Next question है Very Very important है जिस दिविछ question number 13 जिस दे विदस है कि बनाव्टी सा किरिया दी जड़ी सैफर विदी दी वर्तो उस समय किती जदी है जदो पीडित दे जदी डैश बली होबे जा बले होन इस दा जो राइट आंसर है ऑप्शन बी है जी ऑप्शन सेकंड आजेगा पिठ शैफर विदी दी अगर गल कर दे हैं इस दे विच की उन्द है कि जेड़ा रोगी दे कपड़े टिले करन दे मगरों उसनू टिड़ते पार थले लिटा देता जन्द है ते सीर अते मूं इक पासे कर देते जन्द हैं ते दोहा बहा नूं सीर दी दिशा विच फिला देता जन्द है ता इलाज करन वाला रोगी ते लक दे नेडे इक पासे गोड़ियां दे पार बैजन्दा है ते फेर अपने दोहां हत्थानों रोगी दी पीठ ते इस तरह रगदा है कि दोमें अंगूठे आपस विच मिल जान्दे हन अते उंगलां रोगी दियां पसलियां ते हेथां फैल जान्दियां हन जिस गारण फेफडे सुंग्ड़ दे हन अते हवा बहा निकल दियां इस तरह रोगी दी पीठ ते दवाब पाया जा सक्दा है इसा पाव है कि जविच की उन्दा पिठ ते जड़ा दवा पाया जन्दा है और इस तो मगरों रोगी दी पिठ ते दवा कटाया जन्दा है अते हथानों कुझ उपरवाल उठाया जन्दा है और इस तरह करंदे नल की उन्दा फेफडे जड़े है फैल के हवा अंदर खिच देहान और यह जड़ी किरिया 14 जा 15 वारी करंदे नाल जड़ा सा चलना जड़ाओ शुरू हो जन्द है यह सैफर विदी है इस दी डेटेल किते नेक्स्ट वीडियो वे चासे ही इस दी पूरी जो डेटेल है इस चैप्टर दी करांगे नेक्स्ट कोशन नमबर चोद है जिस देविच है कि जेकर साइन वेव दा यह जी शीखर वैल्यू है पीक वैल्यू एक सो चताली वोल्ट होए ता साइन वेव दी जीड़ी आरेमेस मुल की होएगा वेरी वेरी इंपोर्टेंट कोशन है जी देखो असे यह सा डिकोजी साइन सैन्न वेव ए और साइनवेव देविच एड़ी मैक्सिम् वैली है अशने है पीक वैल्यू की कहते हुआ मैञेए पीक वैल्यू तो जेड़ी ईससे बात आरेमेस वैल्यू दसी एजी姐 सटे को इंस्टेणीयस वैली हुं दिया है इदी जड़ी आसी एवरेज निकाल दें उन्हों आसी कहने है आर एम एस वैल्यू इसनों आसी इस फार्मुले देना कल्कुलेट कर दें है पहला भी फार्मुले डिसस कर चुके हैं कि जड़ा क्रंट आर एम एस यह बराबर हुंदा एक बटा अंडर रू कि उस पोजिशन दें सब्एकर इनने कृंदान है मैक्सिमम अब्स कृर्ण आतो ऐघ किने कृण है दी ज धेकह मैक्सिमम tapi value निकाल नूदान है तो सबड़ुकाली फाराम थे यृत कन और लोटर पॉर सिल्भाम्दान करता जाए कि 100 वोल्ड इसदा जो है राइट आंसर आजएगा option first इसदा जो है राइट आंसर है तो next question number 15 जिस्दे विच है कि what is the correct unit of power power दी जड़ी है correct जड़ा unit दसने दो सी power दा unit किये option इसदे विच जो राइट आंसर है newton meter per second power दा जो SI अगरा सी unit दी गल कर दें जो power the SI unit है ओ आयांदा जी सदे को जी watt smallest unit जड़ा वाट आज़ांदा है ते biggest unit जड़ा उन्हों सी kilowatt दे विच है defined कर दें और इस question विच दसे कि जड़ा है newton meter per second अगर आसी इन्हों थोड़ी simple पाशावच कर लिए कि newton कि दा unit है गाजी force दा मीटर जड़ा कि दा unit है गाजी distance दा मीटर दे और एस की आगया सदे को जी second एस की आगया second कहलो जा तुसी time लिख सकते हो time कर लो यह second कर लो हुन एफ सा डेकल force है ऐसा डेकल distance है ऐसा डेकल time है means तो सी एक example तो समझ सकते हो कि एक सा डेकल एत्य सा डेकल कोई box है और जो तो सी कोई न्हों force लगाने है इस box नूँ इस जगा तो उठागे असी इस जगा ते जाने की number two ते ला जाने है इस box नूँ तो की हुएगा इननू असी कहने है कि कहा वार्क तैंग्ष किसे पराबर होंदा है f जाने कि इसी स्भाउर्स लगा यह तो 颜ैने एसी दूरी कवर कितु है तो इसी डिस्टेंस कर सकती्ए। फोर्स इंतुडी ठीक है और ज हुआ टाइम देना डिवाइद कर देना है जो तो सिभार को कि आ जैने जी शक्ती जिन्हों से कहने है कि नोशी कहए रवर और तो कि सव cafeteria जट्राइब तरफ मय ग debris Guard가지고 और तो तो इसदा जो है राइट अंसर आजएगा F into D by T यानि कि न्यूटन मीटर पर सेकंड ए इसदा जो है राइट अंसर है निठा दितियां विच्चों केडा बिवसाइक खत्रयां दा कारण है जादा समय जाँ कंटियां तक काम करना खराब राखर खाब सिगरेट बीड़ी पीना जा पीपी इदी कमी तो इसे विच्च जिड़ा खत्रा है ओप्शन थर्ड है जी सिगरेट बीड़ी पीना यह इसदा जो है राइट अंसर है नेक्स्ट कोशन नंबर स्तार है जिसे विच्च है कि जेकर सुरख्या चिन नीले रंग दा है ता हेट दित्यां विच्चों किस दा विकलप दर सौंदा है ऑप्शन है सुरख्योत स्तिति रोक जामनाही लाजमी चितावनी इसे राइत आंस रहाजी जोड़ा नीला रंग है ओ लाजमी सुरख्या दा चिन है जनों सी मेंडेटरी कहतानी है लाजमी सुरख्या दा चिन और नीले रंग दे नाल दरसाया जंद है उस भाद अगर असे रोक जा इजा नाही दी गल करिये तो यह रेड कल्डर दे नाल दरसाया जंद है अगर कोई चताव नी देनी है ता ओ जेडा कल्डर हूँ जेङलो दे विछ जेलो कलर दे विच जेड़ा दिखाए जानदा है और जेड़ा ब्ल्यू कलर है जाने कि जेड़ा नीला कलर है वो लाजमी देवास्ते है यह देखो जिड़ा तुसे देख सकते हो इस विच जो साइन है सब तो पहले फ्लेमल गैस जो रेड कलर दे विच दस्यागा जाने कि चितावनी है उस वाद ए नीला जिड़ा रंग है हेरिंग एंड आई प्रोटेक्टिंग मस्ट वी वान तो यह जिड़ा नीला रंग है एक कंपलसरी दे लही है उस वाद फिर तुसी रेड रंग दे रहे हो देख रहे हो जो कि फायर ब्लेकेंट है और यह सा डिकुल चितावनी वाला स्लिपर वेन वेट और रेड फिर आगया स्टॉप वाला ए मनाही वाला आगया साइन फायर एक्सिडियुशचर रेड कल चेहत यह भी कि आगया साइन मनाही वाला तो जोड़े फस्ट एड बॉक्स है ए गरीन कलर दे विच दरसा हय जन्त है और तुसी थी atand मनाही वाला जो है रेड कलर देवेच इसना दसाया जन्द है और स्पीड हम्प ए जेलो कलर देवेच जड़ी की चिताबनी दिती जन्द है और इसना दुसे ही जड़े है एना दे जड़े साइन है वो गैस कर सकते वेच थीवेच्ऑ फश्फार्मर मक्षोड सरकाट लो लोडų इन्दे वांट मीटन दी स्पीट है इस दे विच यह वांट मीटन हूट योज कि ता जन्द अधर बहुत सार hair भी बनती है इसे diagram तो आसी समझ देया, तो ए तुस ने सिंगल-phase transformer शॉट-circuit test है, जिस दे विच दिख सक देया, तुस ने वोल्ट मिटर लग गया, M मिटर लग गया, और एक जड़ा एक वाट मिटर लग गया और इस दे विच गिड़ी primary winding होंदी है, वो हाई voltage होंदी है, हाई वोल्टेज दा मीनस है कि यह ज़ादा होन गया कमपेर टू स्केंडरी उसकेंडरी साइड दे यह ज़ा लने है उन्हों सी कहने कि लोग वोल्टेज फेरा सी नो शॉट कर दे है और यह नो शॉट सरकट टेस्ट और यह टेस्ट ट्रांसफार्मर दे विच कॉपर लॉस नो फाइंड आउट करने वास्ते कॉपर लॉस पता करने वास्ते शॉट सरकट टेस्ट जड़ा किता जन्द है और एक टेस्ट हुन दे जड़ा की ओपन सरकट टेस्ट है उस दोबे चसी iron laws जएड़े है ओग केल्कुलेट कर दे आए कही वार इस तना आँद है कि short circuit जड़ा टेस्ट कर दे हैं उस देपे चसी किदा पता कर दे हैं की की ती value निकल दिये जो तो short circuit test है आसी कर दे है copper laws find out करने लए short circuit test copper laws find out करने लए जी जड़ा Open Circuit Test तो अपन सर्कूर्ट टेस्ट है और असे उसी कर देया जी Iron Laws Find करने ले तो ए जो तुसी डाइग्राम देख रहे हो ए अपन सर्कूर्ट टेस्ट होन इस दे विच एक VOLT मींटर जड़ा पैरलेल विच लगया एम मीटर्च यादा सीरिस पुछ लग गया और एक लग गया जी वाटर मीटर और तुसी देखो भी इस धे विच की डिफरेंस है ओपन सरक्रट ते शौट सरक्रट इस दे विच की है कि जीड़ी इस दी प्रेंबरी वाइंडींग है ओ लो वोल्टीज है लो वोल्टीज मीन्स अथे नंबर अफ तर्म आ गिए हैं काटे गिए और सकेंडी थी वेच जाड़ी नंबर आफ टर्म साजी एंगें हैं कंपेर तू प्रेंबरी तों जादा हगिएं ठीक है कई वधी क कुल्cely केक्ष हे किस केश पिखे इस जरी है प्रेइम्री दीनम्ब्र वाइंडीं टर्ण जडियां जादा हुं दिया है जाहां स्केंटे फेलर सकर टेस्ट फेली वाइंडिंग उपने हैं तो पहलागारम सी डायग्राम देखे उस ब्यूंडे दी इसी MP3 वाइंडिंग है ओपन है तो यह जड़ा टेस्ट है ओ आईरन लोज फाइंड आउट करन वास थे असी कैलकुलेट कर दें हैं वेरी वेरी इंपोर्टेंट कोश्चन है और असी वाट मीटर दे नाल जड़ी पावर है ओड़ा कैलकुलेट कर दें तो जड़ा सब्सक्राइब कोश्चन ही कोरी फेर देनें कि सिंगल फेस ट्रांस्पांट यह शौर्ट सरकर टेस्ट देले ही लोड़ीं दे वाट मीटरां दी संक्या के नहीं हों दिया तो नेक्स्ट कोश्चन है कोश्चन नंबर उन्हीं है जिसे विच्च है कि पोल जिसे फुल हम है कि ए तो बन्जनदा जि ट्र रिपल पोल मैनुली ओपरेड़ अपरेड इस्विच्च स्विच ट्रिपल पोल मैनुली ओप्रेटेड स्विच ए फुल फॉर्मा गिया जी टी पी एम ओधी इस विच कहा है कि टी हेठां देते हैं विचो किस नूँ दरसांदा है ते टी जड़ा एदरसांदा जी ट्रिपल पोल ए तुसी मोस्टली जो डिस्टीवुशन ट्रांस्फ जोब वाशी कट देने ट्रांस्फार पर देविच जोब कोई फॉल्ट पर जन्द है जब कोई एसी लाइन दी मेंटिनस करनी हो नहीं तो सब तो पहले आसी ट्रांस्फार माद जड़ा स्विच ऑफ कर देया गैंग ऑपरेटिंग स्विच तो ओज्ड़ा स्विच हुंदे उन्हों से कहने है TPMO ट्रिपल पॉल मैनुली ओप्रेटेड स्विच तो एच उसी डाइग्राम देख सकते हो ट्रिपल पॉल मैनुली ओप्रेटेड स्विच एडिस्टिवूशन जो पॉल मॉंट्टेड ट्रांस्वार्मर है उत्विच लगया हुंदा है जदो सी िट्रीनषिम। पॉल मैनुली ओप्रेटेड स्विच अनलो सकत्रेधिन फेस पावर सिस्टम देविच भीच एट लिके किन विच नूं रेटेड वॉल्टेज के आजंदा है इड कोल डिल्टावाला कएस इसे तिनों ही फ्यक्ति हुंदिया उन्हसी करिंए थ्री फेश सिर्ट मोगा डिल्टार थिक्षी फ्यक्स जाने average voltage या RMS line to line voltage RMS voltage आएगे कि जड़ी तो डेकोल पहुंच दी है available हों दिया है और H जड़ी voltage हों दिया है यह लाइन टू लाइन वोल्टेज देखो यह भी हो चाहिए नीचे वाले दो फेस लेलो चाहिए उपर वाले लेलो चाहिए फ्रस्ट वाला थिंगे haut जड़ी वोल्टेज है फिए यह इसलिभिए लगलग फेंस इसलिए कहां कि रैडड इक जल्म रियो बीवक यह छी और ओलिटी दो डिर हुड गवiği जेडिक बिक hem समग्री दिया दो ताराँ, दो तारा मसे डिकोर जीना ता जडी झडी फ़टउन्स है, उन्हों पात दसना दोना दा, जेकर डूजी तार दी लम्बाई, ते दूजी तार दा CROSSitel एरिया पहले नालों धूगना देखो जड़ी एडी अरजिस्टेंस है और अधानों पताया कि ध्रेक्टियर परफॉशनल ओना करना डानक तैसी mist चैसेक्ण ही केट्स यह उपपर भी टूवर नीचे ही तैक एक सलोजान है तो दोनों दी जड़ी रिजिस्टेंस अगर रहें सी रेशो लमागे तो रेशो कि नहीं आजाएगे साथ को 1 रेशो बंद कोई कि दोनों चीज़ां सेम में कैंसल हो जानी है तो जो राइट आंसर आजाएगा साथ देखोल जी 1 रेशो 1 ठीक है जी क्लियर हो गया एक और फिर क्लियर कर दाना कि एक साथ को रिजड़ा रिजिस्टेंस है ठीक है यह उन्दे डिरेक्टरी प्रपोर्शन तो लेंग्ट थे इनवर्सली प्रपोर्शनल टू और जिस्टेंस सेमी मटीर तुसी रिजिस्टी भी नोट करने है तो नोट कर सकते हो दूसरी सब्सक्राइब कि यह चैनि कि 1-2 1 इस धुए रइट राजिगा नेक्स्ट कोशय नमबर ब कि प्रया क्यों किस तरह यह लीक्ट्रोडिक स्टर कने नोटरी तीक क्पेस्टर पुलराइस्ट कके कंना है एक्ट्रोलाइटीक क्पेस्टरे दुझसे को सब् नला इसकोशन आप ही Your क्वेस्टला ओद्रेन नमःट्रो जुन रिजूरगेँ घ्टर विच तीर हेठा देते हैं विच्चों कीड़े ओवर हेड लाइन कंपोनेंट नो दरसांदेया है जड़े तीर है एक किस ओवर हेड लाइन नो जड़े है दरसांदेया है तो ए दरसांदेया जी आर्थ कंड़क्टर के नो दरसांदेया है आर्थ कंड़क्टर ए बिल्कुर डाइग आफ अंडर ग्राउंड केबल इस अब तुन लास्ट वाड़ी लियर हों दिये सर्विंग मैं पिछले कोश्चन दो पिचे था नो जो अंडरग्राउंड केबल है उसे डाइगराम दखाई थी और एजो सर्विंग मटेरियल है किस दा बने होंद है यह बने होंद है जूट दा पटसंद है यूट दा बने होंद है option third जो है इस दा जो है right answer आजएगा next question number 25 है जिसे विच्छ है कि जमीन दे केबला नो त्यान विच्छ रख दे हुए cross-linked polythine cross-linked polythine दा संखेप रूप दसो इदी जडी short form है और दूसी दस नहीं है और इसी जो short form है ओए आजन दी XLPTE XLPTE इन्हों से कहने है जी cross-linked polythine polythine cross-linked polythine यह जो केबल है यह सी HT high tension ते LT low tension वास से जड़ी है यूज कर दे है यह तो सहीं त्यान रखना है एक साथ डेगल केबला से यूज कर दे हैं जी PVC इस दी भी full form पुच्छी जन दी है इन्हों से कहने है जी पॉली विनायल कोलोराइड यह फूल फॉर्म है पॉली विनायल कोलोराइड इस दी फूल फॉर्म है यह जो केवल है इस सिर्फ असील्ट्री कहिसे यूज करती है लो टेंशन देवास्ते यूज करती है इसे । यह जो रेटिंग लो रेटिंग है और कि अधिक को आख क्रॉस लिंख पॉलि ठीन जो केवल है एह एच्टी ते ल्टी दे वस्ते यूज जड़ी है असी कर दें अंडर ग्राउंड केबल दे विच जड़ी है असी यूज कर दें नेक्स्ट कोशन है जी कोशन है जिसे विच है कि which of the following switches is used when lamp has to control from the more than two way two places जनी अगर तुसी दो प्लेस तो ज़्यादा कंट्रोल करना ते केड़ा स्विच जड़ा यूज करोगे सबतों पहलना तुनों पता होना गैं एक जड़ा से करांते हैं जो सिंपल्डे 3 switch यूज कर दें उन्नों से कहने है जी flash टाउप में एप स्विच और और सब उसी याद सेकवना ड़ना टु वे सविच में अगत यूज कर दें स्टेर केस विछ यहने कि जदो सी पोड़ियां दी वाइरिंग कर दें एक लेंप उन्द है उस देवे चन्नू दो जगा तो सी कंट्रोल कर दें एक नीचे वाली साइट नो तो नीचे तो जदो कोई जंद है तो स्विच ओन करेगा उपर जागे स्विच सुटा जन्द है उन्हों सीकेने है यह वे चुक्ड हई ठीक है और इस देविच और वं शमेंट की फरक को 100 अम शीच उन strikes जोन यूंसी केनन स्वेस्फ यह फ्लस्टाइप स्विच इस देव डो टर्मिनेलों हों देगी दो टर्मिनल अदिया ह्ए और असी गाल कर रहें है ते टू वे सुचच बच दीड विच जड़े यह ती न टर्मिनल होंद यह तीह न टर्मिनल भी धीच हो आसी इनू स्ट्रोल कर सगें अगर इस दीड याग्राम डेखने है पहलना इसे विच अगर असी दो लैम्प दीग हाल गारे मत दो स्ट्रोल डीनल अगर एक लैम्प न विक अख़ुर असी precise देने और यह वाले point नो मिलने जेनल और एवाला ediyor point जेनल मिल जंदे और एथे सा डेगोल आ जंदा जी lamp गें नो ऑसे lamp पहँने चोड़ दने और a जोड़ी wire उन्दे हों हाफा वाईर तोiron लाउसी नीजीटल वाल पॉइंट जेडा से इन्नों डिरेक्ट देता निया एक असें की किता कि दो स्विच ले है अंसे कि टू वेजर पर्रूज तरही नाला कि एक काहती एक लेmpt लूंग여 रहें टेंटर्मेडियेट स्विच उसे चार टर्मिनल वार और वार यूज करना है तो तो पिस only Lamp सभाईए है इंटर्मीडियेट जड़ा स्विच्च है असी ओ यूजर कर देयां मेंस कि अगर मैं इसी फिर अगर डाइगनाम नावाँ एसा डेगो आगा जी नूटल पॉइंट एथे आएगा सा डेगो जी फेस पॉइंट इसे विच असी एथे देदेनिया फेस एसा डेगो आगा जी ट डर मिल्स तर दो तर्मिनल जड़ा नीचे और है तर्मेनल इसे नगे कोनगते और awareness क्यों इसा इंध कर देने कृब define क्यों यार। प् vis t直 कुम जानद केहिता थे और सेम ही जो नीचे वाला प्वाइं एज नहीं होएं और यज़े तुनाल कुनेक्ट करने का राज़ा सेंते तो नहीं संप्लाई स्टम नो हो अनक्राहि तो चेष्ट लैंप आद पम तीन जगा तो चन्टोल जेगा एक है तो कंट्रोल पति कंट्रोल हो मिन से एक हो हो जाएगा अगर आसी कि क्वें खान साथ आपिं कंट्रोल करना है थे या पर यूजर हो जाएगा फिल आल इस न qualité बोगी है कि में साथ के Hagoo स्विच ये नाइब स्विच जड़ाँ सइसी सरकुट ब्रेक करणवास सिजट जड़ा यूज जूर कर दें इस डाइगराम भी तोनों दिखा दें हैं तो यो तो ऐसा डेकोल टाइब स्वि टू वे स्विच दे तो नाइफ स्विच दी डाइगराम डॉलनोड की ती सी मैं पर होई नहीं लगदा आओ तो नेक्स कोश्चन 27 जिस दे वे फेठां देते आविचो केड़ी-बिधी तर्ती दे प्रति रोध नहीं कट नहीं कर सकती तरती दे प्रती रोग जानि तरती दी रिजिस्टेंस नो काट नहीं कर सकती तरती दा लेक्ट्रोड खेतर कटाओं देना तरती दा लेक्ट्रोड अगर तुसे दा खेतर फाल जड़ा कटा दंदे हो तो देना रिजिस्टेंस दा कोई फर्क नहीं पहनदा है इस कि एलैक्टोड है नूँ समान अंतर देना जोड़ देता है पानी पान देना जड़ी अर्जिस्टेंस है कट सकदीया पर तर्ती दा इलैक्टोड केतर कटा अंदेना जड़ा प्रतीरोध हो कट नहीं होंदया ओप्षन फोर जड़ा इस दा जो right answer और नेक्स्ट कोशन है जेकर सुरक्या चिन पीले रंग दा है इस दा अकार किस तरह होएगा फिर कोशन आगा स्टार्टिंग इदा कार वर्गा कार होएगा आइता कार होएगा चक्कर कार होएगा ते तिरकोना अकार होएगा जड़ी सड़ी को चितावनी वाला साइन होंदा है यह ज्यादा तर मौस्टी की देविच होंदा है ट्राइंगल दी शेप देविच होंदा है तिरकोना शेप देविछ होंदा है यह ज़ो है राइटांसर है नंबर 30 दे आ गया जिसे विच कि इलेक्टिक शॉक इस एन-गेश सरी होविए और अनसर एक ना इंहों से कहें अडार कि बृजिकल इफ्ट ऊंद आ है जरी है और आपनी अक्षा ने नाNU दिख सक दिया फीजिकल इफेक्ट है जो किसे नहीं शॉक लगदा है तो तुसे पूरा देख सक्दियों के उससे जो बंडय नियुंचा लगदा उस झूर फीजिकल क्डिशन डूक न वर किस नमीज ऑज आप था गो जो किस तरह पावर फैक्टर निर्मत होंदा है यह सी कोशन पहला भी डिस्स कर चुके है जड़ा इंड़क्टर सरकट होंदा है कि सरकट विच इंड़क्टर लग गे हैंदा उस विच जड़ा करंट है वोल्टेज दे 90 डिग्री जड़ा की करदा है लैग उसी कंकानल लेग करेता है कि इंड़क्टर वाले कैस विच विच जड़ा पावर फैक्टर हां यह लेग इंड़क्टर वाले केस दे विच जड़ा पावर फैक्टर है वो लेगिंग हुंद है जिन्नी मी सा डेको इंडक्शन मोटर है जो असी इंडस्ट्री ची यूज़ कर दे है इस सारी जड़ी है लेगिंग पावर फेक्टर नो जड़ी है पडियूसर कर दी है नेक्स्ट कोशन है कोशन नमबर 32 जिससे वेचे की बैटरी टर्मीनल बैटरी टर्मीनल ते यहां वोल्टेज है हमेशा उससे इमएफ तों कट हुदी है इस दा की कारण है इस दा कारण है की अंद्रोनी प्रति रोध जिन्न वसी कह सकते हैं जिए वोल्टेजड्रॉप वोल् कबर होंदा voltage plus IR, IR यह एक ड्रॉप होंदा है, ऐ आजाएगा सट्डे कोल करेंट, नो आजाएगा सेल दी इंटरनल रिजिस्टेन्स, यह उसी कहते हैंने voltage डॉप, तो दुशी ने अगर वोल टेज डॉप, voltage plus voltage drop वो किसे बराबर हुनदा है EMF ते इसलिए इस दी जड़ी अंधरोनी प्रतिरोध जड़ी अंधरोनी और जिस्टन से कारण जड़ी है इस दी जड़ी टर्मिनल दी जड़ी voltage है वो कट हुन दी है तो option 4 इस दा जो है राइट आंसर आजएगा next question है जिसे विच की हिठा देते हैं विच जो केड़ी मशीन जा केड़ा जंतर मशीन उर्जा नू इक रूपतों दुजे रूप बिच परिवर्तत नहीं करदा इस दा जो राइट आंसर है transformer transformer जड़ा है उर्जा नू transfer नहीं करदा है एक ही करदा है पावर नू transfer करदा है ठीक है पावर नू transfer करदा है voltage नू up और down करदा है without change of frequency लेकिन energy नू change नहीं करदा जिमें तुसी अगर pump दी गल करदे हो ता pump जड़ा ओ एक mechanical energy नू जड़ा fluid energy वेच चेंज करदेंदा है जड़ो इसे विच जड़ा pressure जड़ा पाई जड़ा pressure देना जड़ी mechanical energy नू fluid energy चेंज करदेंदा है उस वाद आगे generator generator की करदा mechanical energy नू electrical energy चेंवर्ट करदा है motor की करदी है electrical energy नू mechanical energy चे converter कर दिया इस जो राइट टांसर जड़ा right answer आजाएगा next question है कि m c c b the rated current तोर थे m c b di तुलन विच dash हुन दे वाद दे बराबर हुन दे काट हुन दे जा काटे या वाद हुन दे एम c b पहला दे इस दी फॉर्म देखू m c c b इन्हों सी कहने है जी molded case circuit breaker circuit breaker कहने है या इन्हों molded case circuit breaker ये इस दी फॉल फॉर्म है ये एक साथ देखू protective device से तोर दे आसी इन्हों use कर दे है over load current वास्ते short circuit दी protection दी वास्ते इन्हों आसी जड़ा यूज कर दे है और इंडस्टी दे विच mostly यूज होंद है और इसी जो current दी रेटिंग होंदी है maximum अगर current दी रेटिंग है इसी पच्ची सो अंपियर तक इसी जो है rating capacity होंदी है M-C-C-B यानकी molded case circuit breaker और M-C-B तो उन्हों पता है कि M-C-B की है miniature circuit breaker है जो आसी करान दे विच यूज कर दे है miniature circuit breaker और इस दे विच जो answer कियाएगा इस दे विच इस जड़ी current दी रेटिंग होंदी होंदी है M-C-C-B एक protective device है और अवरलोड ते short circuit दी protection दे वास से यूज जड़ी किता है इस दी जड़ी range है 200 ampere तो लेके 25-100 ampere तक जड़ी जड़ी range होंदी है M-C-B दी अगर ही range करिये तो 120 ampere तक जड़ा से यूज कर सकते है इस कार के इस दी तुलना दे विच M-C-B दी rated current तो आम तो दे M-C-B दी तुलना तो वाद उन्दा है option first इस दा जो है right answer है next question very very important है जिस दे विच हिटा देते है जो केड़ा component overhead line है दे विच नहीं यूज किता जन्दा इस दा आंसर आजाए कि capacitor bank जड़ा guard ऐसी यूज करने है खंबे यूज करने है इंसूलेटर यूज करने है लेगिन जड़ा capacitor bank है एसी यूज नहीं कर दे capacitor bank ऐसी किते यूज कर दे है जी एसी यूज कर दे है power factor नो इंप्रूफ करने वास्ते substation दे यूज कर दे है आसी इंडस्ट्री दे बेच तुम दसा है कि इंडक्शन मोटर ज्यादा लगी होंदे कारण जड़ा पावर फेक्टर है ओ लेग होंदे है उसनों इंप्रूफ करनवा से आसी कपेस्टर बैंक यूज कर दे हैं यहां तुसी कह सकते हो कि कसी हो और भी यूज कर दे हैं सिंक्रोनस मोटर सिंक्रोनस मोटर भी जड़ी आसी पावर फेक्टर नूं इंप्रूब करनवा से यूज कर दे हैं पर इस कोशन देवेच जसी ए दसना है कि जड़ा कापैसिटर बैंक है ओ जड़ा option अजी option first capacitor bank next question number 36 है जिसे विचे कि transformer ठंडा करन्द लेए हेट लेके हैं विचे केडी वी-धी यड़ी गलत है केडी वीधी यड़ी गलत है पहले लागे एर ब्लास्ट forced airblast forced असी use कर देयां transformer ठंडा करन्वास इक आगा साथ और आपड़े साथ that oil natural air force जोड़फार्म ओन एप ओइल नैच्रल एर फोर्स और एडिस अजर्च नहीं है एक अगया कुदरती हवा कुदरती हवा भी ट्रांसफॉर्म ठंडा कर से लेकिन एर कंडिशन देनाला से ट्रांस्फार्मर नो फंडा नहीं कर दे एवी दी गलत है इस कारण इस दा जो राइट आंसर है ओप्शन थर्ड इस दा जो है राइट आंसर आजएगा नेक्स्ट कोशन है कोशन नमबर थर्टी सेवन है जिस दे विच है कि प्रतिरोद्यक दी परिवर्तन शील तापमान अते नमी दी स्थेथि विच स्थीर मुल बना इरख थे लिसमर्था नू की कहने न स्थीर जीदे विछ stability कहते हैं इस जो राइट टांसर है वह आ जाएगा जी stability stability ना मतलब है कि ओ system जीदे विछ कि असी उसी जड़ी output नुसी control कर सकने है उन्हों से कहने है जी stability stability नू उसी इससरे define कर सकते है कि stability if its output इस अंडर कंट्रोल जीदे विचे जी आउट्पुट है अंडर कंट्रोल हों दिये है उस चीजनों सी कहता है नहीं स्टैबिल्टी यह इसा राइट आंसर आजएगा ऑप्शन फर्स्ट इसदा जो है राइट आंसर आजएगा नेक्स्ट कोशन है कि छोटे पे मानने दियां दूबिटी अर्थिंग लई तर्ती दे प्रातिरो तो वात्तो वात्त सवीकार मुल किनना होना चाहिए जाए जानी ऊडाए यह वो काट होनी चाहिए थीक है जी बड़े पे मानने देते अगर छोटे पे मानने देते अशी अर्थी यूज़ करने हैं तो इस दी जो मैक्सिम वैल्यू जड़ी है दो ओम तो ज्यादा वैल्यू नहीं होनी चाहिए इसकारण अगर एक ओम है तो डा ओ आंसर आएगा अग कि सक्एंडारी ओजारन नू़ डैश परकारांदे वीच परीवर्थी वर्गी किता जनने है ऑप्शिन 5-3-4-2 इस दा जो राइट आसर ऑफिन 3 जी सेंडरी ओजारन नू़ वर्गी कितागी है इननों किता है जनन सब्लभा जननदा जी कोई भी जड़ा से टूल लंने हैं उसी की हों ते पैला specific Philosophy gfill कियोगे क्रेब चैन्स है किसी कोठेन किसोद कर दें और क्धि कर सकते और लंबर देनतान्फ एख्यर एंड मैंटेनेंज वह जड़ा तूल है उस्ट केयर और मैंटेनेस आसी किस्तों करना करनी है फिर इन होसे तीन कटागरी दे विचे डिफाइंड कर देने है एक सपेसीकेश्चन एक यूज यूसर एक आजेगी केर ऐन्ध मेंटेनेंस केर ऐन्डेंस नेक्स्कोश्यन एक कोश्यन नम्बर है जीACHाली जीसे करें कि पर्मानेंट मैंगनेट Chrasm PM something Ét All for टिन्य दिफाइफ करते ने बंदेनेंए एक स्पैसिफिकेशन एक यूजआ थे एक कि केरेंड ऑफ एनड यूनटे नेंजस कहुष्ण नंबर जि चारली झिसे विचatri कि गग है कि यह कर परमानेंट मैगनेट मौविंग और युड सीवी फूल फॉर्म जाद दहिना जी पर्मानेंट मैंट मोवींग कोल और एह फॉल्ट कि लिएफलो टीज और करेंट नो असी मिजर कर दे हैं पर्मानेट्र मोविंग कोई इंस्ट्यूमेड दे नल पर इस कोशन वीच थे कि पर्मानेट्र मैगनेट मॉविंग कोई जोड़ा उपकरना है इस दे दो आजाएगा साथ को जी वोल्ट मीटर इस जा जो राइट आंसर है एक ही आजाएगा वोल्ट मीटर की सरक्त विच किसे प्रतिरोध ना जोड़ आएगा तो किड़ा उपकरनों अचाहेदा एक वोल्ट मीटर होएगा नेक्स्ट कोशन है कोशन नमर्फोटीवन है जिसे विच एक बदलती मातरा जिन्हों से कहने है साइन वेव या तुसी कह सकते हो अल्टर्नेटिंग करेंट साइन वेव इस दितिया केड़ी चीज जड़ी है सच है very,very,important question, दिखो, जी,ड़ अल्टरनेटिंग generation है, ईक करते है, change, निग्णिटूड है, change हो nee, alternating current, start with respect to time, time according yeah, alternating current है, change हो mean, और इसे देने, इत ए इद StraßenNow भी है, चेंग्यूनो है, दिखो है इद आगि, के यहां वाल आगहाना दागहाना हाव साइकल हम लुगे हर था यह रिख और नेकर्टइव की तो दोन्हों चीज दसने मिलत एक complete थोड़ा cycle बनना है, एक वर इनु फिर थोड़ी clear करके बना लेने है, ए सदे कोल current है, ए सदे जड़ा magnitude है, positive और negative, ए पार्ट सदे पोस्टीव आ गया, ए पार्ट सदे नेगटीव आ गया, ठीक है जी, एधी जड़ी direction है, एवरी half cycle दोबाँ change होरी, पहला half जड़ा positive है, अगला half जड़ा की आ गया, negative, तो जदो एक positive एक negative हा आ गया, एक पूरा एक cycle बनजन्दा, एक की बनजन्दा पूरा cycle बनजन्दा है, और जदो एधी आसी positive एवरेज वैल्यू, एधी एवरेज वैल्यू और negative एवरेज वैल्यू लेने है, तेना दोनना दा sum जड़ा, ओकी आंदे है, 0 अंदे है, यदा दोनना दा sum की आएगा, 0, जो, A is the right answer है, यह तुसे याद देखना, मैं एक वरी फिर important point क्लेर करता है, कि जड़ा alternating current है, वो change होंदे है, with respect to time, ते नाल ही इस जड़ी है, direction जड़ी है, change होंदे है, after half cycle, यह देखो यह half cycle positive है, उस बाद यह half cycle की हो गया, negative, जदो आसी positive ते negative, दोनों half नों जदों आसी plus क कर दें है, तो इधी जड़ी value है, इधा साम की होंदे है, 0, जात उसी इनुस्तरा भी समझ सकते हो, कि मानलो, यह साथ हो voltage है, 0 तो उसी start कर देने है, current साथ हो, 0 तो current जड़ा, एदधर, आजंदा साथ हो, 10 A, पहला current जड़ा, positive है चल जनदा, 10 A, उस तो बाद, जड़ा current है, इस point तो फिर किया आजंद है, negative, negative गिया गया, 10 A, ठीक है, जड़ा, एनुस्तरा कर लेने है, कि A साथ ड़ा, एक point है, 0 point है, एद्थो पहला, positive है, साथ हो, 10 A, positive, उस तो बाद, फिर, negative है, किन्ना आ गया, 10 A, negative, 10 A, जड़ा लेने है, जड़ा है, जड़ा है, फरस्ट हाफ है ए, second half है, ठीक है, जो तो दूँना हाफ आणोह, पलस करांगा, साथ यह वैलीं किन्नी आगी, एक, negative, 10 A, äक किया आगया, positive, 10 A, एक किया पोजटीव टेन आगी, जड़ा, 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 जड़ा जो राइट एंसर आ जागएगा, very very important question है, option second है, जड़ा ज़ा, जड our to Elections den spoke to code kanar djiehku au Network toں ностью University कुरिशी फॉर्म कोष उद्ते चक्राकार कॉया यह क्या है यह कुर्शी आँए पकी टान्सbin लुच्राइफ पृर्षी सब्सक्षुn एर्या तु laga कुर्षी uta बू era पॉर इस जिदे उपर किया है, चक्राकार जेडी किया गिया है, क्वाइल है तो अप्शन थर्ड जो है, राइट आंसर आजेगा नेक्स्ट कोस्टन है, जिदे विच है कि, विच आओ फॉलिंग कॉंपनेंट आफ आफ आवरहेड ट्रांसमिशन लाइन इस में फार रिलक्टेंस ऑसिलेशन ड्यू टू विंड इस दे विच इस जो राइट आंसर है, वह से यूज करता है, जिदे ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन है और जो दो ओवर हैड ट्रांश्मिशन नाइन है जो विंड दी ओसिलेशन होंदी है हवा चल दी है बिंड चल दी है उदिन दलता है कि फेस है आपस विच्छ टच ना करन वर इस चीज़नों परटेक्ट करने वास से अजी डेंपर यूज कर देंपर यूज कर देंआ ताकि इ डेंप पर यूज़ कर दे हैं जदो कि ट्रांसमिशन लाइन दे विच ऑसीलेशन हों दी है विंड दे कारण हावा देनाल तो उस वेले असी डेंप पर यूज़ कर दे हैं ताकि जो फेस है वह आपस विच टच ना होन तो इसा जो राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड आ गया नेक्स कोशन है कि चुम्ब की सरकटां दे विचे हेट देते हैं जो केडी उदारनों लो रिटक्टेंस वलनों दर्साया जा लो रिलक्टेंस देखो जी इरलक्टेंस तो पता होना चाहिए इस जो बेसिक इस जो पॉइंट है मैं एक अलग वीडियो विच थानू इस दे ज हाला आसे दिए एलक्तेंस की उंदा ृर्लक्टेंडेंस तो है अबैल्टी तूब ऑफ व्लो ओफ माग्नेक्टिक फ्लक्स स्पाह्ता है तुल्हावत और उन्हों सी एलक्टेंस कहने हैं जिदे रिजस्टेंस तूसी तूसी मов MH q कर दिये कि यह क्रेंट नो अपोस कर दिये उन्हों वसी कहा देना जी अर्जिस्टेंस जनकी कुरेंट दे रस्ते वे जड़ी रुकावत है उन्हों वसी कहा देना है अगर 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 मुष्ट जड़ी अर्जिस्टेंस जड़ा होएगी ते करेंट की ओएगा मुखें आज है अगर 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 रिलक्टेंस जड़ी है काट है ते फ्लक्स ज़्यादा होएगा फ्लक्स जड़ा ज़्यादा होएगा तो हो नसी इस कोशन दे आ जाने हैं कि चुम्ब की सरक्टना विच लो रिलक्टेंस वज्जों दर्साया जानते हैं वो आइंदा साथ देखो जी आईरन सॉफ्ट आइरन जन्हों से हैं आईरन सॉफट आइरन देश्ज जड़ी है, रिलक्टेंस जड़ी है, लो ना दीए है और रिलक्टेंस लो हो न दे कारण जड़ी की फ्लक्स दी वेल्यों जड़ी है और फुलक्स दोच जादा फेलों करदा यही कर Yeah, ProfJa développ already इस ब्हुल मेरे करने उसम जादा है , prosले दिमीश कर दिया pressing उन चाही करते हैं , अब है , मेयीजे आइसा Minister्व चाहिआ है , आधा है , deflux दोफ धेलुन ने आए , फ्लक्स ती मात्रा जडिया हो ज्यादा हों दिया फ्लक्स ज्यादा होएगा थे mmf दी वैल्यू जडिया ज्यादा हों दिया mmf होंदा है magnetomotive force मैं एक लग वीडियो वेच इस दी पूरी detail थोड़े ना पूरी discuss करांगा एक पास इलेक्टिकल सरकट एक पास जड़ा सी मंगनेक्टिक सरकट थे ना जड़ा compare करांगे इसे भी दित्ता है कि दित्ते के चित्तर और साथ सरकट देविच करंट आई वान आई टू ते आई थ्री इता तुसी अनुपात दसना है कि इस दा अनुपात की है डायगराम तो उसी सकरीन दे देख सकते हो जिस धे बच्छे की तिन आर्डिस्टेंस ही इता है या टू ओम तो और लिखे दा जैननी कि ए टू ओम होना है यह सीरीज लविच सरक्ट है, इस सजो र्जिस्टेंस झीञाए तो यह शेडेंगी के घुड़ाओ लेधिरियूर। तो सब्सक्राइब हुड़ाओं कि णे और वान और जिस्टेंस थानुक नहीं दिती एगा दो ऊं़। उस लाद अगर आहसी आई टू करन्ट कणर डिया है इसे विए वोल्टेज सेम आगी इटू और और जिस्टेंस किन्हा गी जी चाहर और अगर आई थी डिक लगा पर दिवेच पर एन उसी इसना करके लिख सकते हैं कि जेड़ा I1 है उसा डिखवा जेगा जी एक बटा दो उससे बाद आ गया I2 सा डिखवा गया एक बटा चार आई थ्री जेड़ा उससा डिखवा गया एक बटा छे इधी वैलिव आगी उनसी इस दी जो जो क्रेंट दा पूरा अनुपात है उनसी आई वन पूरा कैलकुलेट किसना करांगे उन देखो एक बटा दो है एक बटा चार है ते एक बटा छे है अगर आसी इस एक बटा चार यहां तुसी इतना कर लो कि दो चार ते छे दा जो तुसी दा लोग उत्तम कड़ों के ते लोग उत्तम किन आ जाना इसा डिखोल बारा उनसी आई वन दी जिड़ी है कैलकुलेशन पूरी निकाल लिया है उनसी किसना करांगे यह आगे इसा डिखो जी आई ठीक है जी आई बान सा डिखो किनना ही आई बान दी वैलिव आई एक बटा दो तेसा डाल लोग उत्तम किन आ गया बारा है एनू बारा बना अनवस से की करांगे यह छे ना मल्टिपले करांगे ताक ही बारा आ जेगा उपर भी छे ते नीचे भी छे एक ना गया सा डिखो छे बटा बारा एक क्रेंट दी वैलिव आगी आई बान फिर ही सिमिलरली आई टू कैलकुलेट करांगे इससे वे चाजाएगा सा डिखो एक बटा चार है आया सी और एदा लोग उत्तम सा डिखो एक बारा ते बारा बना अनवस से हासी चार नू तेन ना मल्टिपले लाना चार तेन नहीं उपर लाना है इसा डिखो आएगा तीन बटा बारा फिर ही आई थ्री केलकुलेट करांगे ते आई थ्री किनना एक बटा चे है यह एनू बारा बने अनवस से दो ना मल्टिपले करांगे तो चे दुनी बारा बां बांजाने दो ही मपर आजेगा एह ओप्शन जेड़ा 4 इस जो है राइट आंसर आजेगा कि I1 छे आ गया, I2 तेन आ गया, I3 दो आ गया, A0 इस जो जो है राइट आंसर आ गया नेक्स्ट कोच्शन करने है, कोच्शन No.26 सब्सक्रणि जिससे विच इसे इडेंटिपई करना है कि ए जड़ा इन्सूलेटर है, एक केडा इन्सूलेटर है, यह तोसी आपने कराना दे लेख, जड़े पोल्गे हों ना दी जड़ी आर्थनों रोक शञीर है F Asiansulator उस्तु बाद आगे आप पिं इंसुलिटर रील इंसुलिटर और शेखल इंसुलिटर इसदे भी हम सी डाइग्राम देख लाने है updati तो यह तो जो पानिक दूर सेघड इंसुलिटर कि आप तो सी दिख से धियो पिन इंसुलेटर जो आशी है पिन allora naina 11 घव तक हैना से यूज कर दें पेंसे अम ईंसुलेटर नो और अब टू ılarपें की 30 कवी तक हसी नूर यूज कर लाने है पिन इंसुलेटर और ए आगया जी साड़ेकोल शेकल इंसुलेटर जड़ा कि यसी 11 के वी और डिस्टी व्यूशन जड़ी लाइन है जो साड़ेका रांदे बेचांदी है उन्हों सी यूज करने है और 11 के भी लाइन है और जहां जड़ी साड़ेका रांदे जदो भी लाइन है उस जड़ा एंड पॉइंट होना थे एंड ए इंसुलेटर जड़ा है यूज किता जनता है एंड वर्टिकली भी असी यूज कर लने है ते होरीजंटर जिस रहा है तो सी डाइग्राम चे वर्ट उस्तो बाद साड़ेको आज आंदा जी डिस्क इंसुलेटर जिन्नों डिस्क इंसुलेटर डिस्क इंसुलेटर मतलब है जिससे विच इक डिस्क जड़ी यूज कर दिया एक डिस्क जड़ी हो 11 केवी नों डिनोट कर दिया है मालनों साड़ेको तिन लाइन है तिन लाइन मुझानान चाशा लां 2 इसका नेये ऐठ गेचा थारेका में ऑपने स्वाइब में और हुए यह में 20 जाथ मתलब हुआ है कि अगर गेचे में 20 फर्न कंडू नान मैं के लुखने में 15 7 उस्पेंशन टाइप चाहें लटकाया अनुब क्यादा निचे लटकाया रिने लटी कादाई उस्पेंशन टाइप और ये 3KV और 3KV तो अबब जड़ी line हों धी है उते यूज़ हों धी है 3KV और 3KV तो अबब जड़ी line है 102KV, 202KV ओ लाइना देविचे suspension type insulator वो डेवड़े टाव रहा दे यूज़ किता है जानद है और strain type insulator है जड़े की horizontal type दे हों धी है दिस्क जड़ी लगी हों धी है लेकिन डिस्क जड़ी है उदे विचे series लगी हों धी है लेकिन हो horizontal हों धी है suspension दे विच जड़ा हो वर्टिकल यूज हों धी है next question है साथ decol की question तुसी दिख सकते हो सकरीन थे कि दित्ते हो चित्तर दे विच वोल्ट मीटर दी reading जड़ी करनी है ए डाग्राम दे विच जड़ा वोल्ट मीटर लगे दा थे reading दसनी है देखों नहीं जड़े resistance जड़ी लगी दिया हो की दे विच लगी है देखों नहीं देखों चाली ओम ठीक हो चाली ते वोल्टेज बटा ये अर्जिस्टेंस चाली ते वोल्टेज बटा और चाली ते वोल्टेज किन यागी साथे को पची बटा चार, पच्ची बट्टा चार यह आगा है साटेगो, current तो होना सी, यह जटा V ते किन्य वोल्टी जो हैं जो हैंसी वोल्टीस ड्रॉप जटा बड़े असानी दनाल कट सकने हैं, जटा वोल्टीस ड्रॉप है अथे किनना होएगा voltage drop होंद है IR दे बराबर ISE calculate कर चुके है ISE calculate होने किता है पच्ची बटा 4 तो और जिस्टेंस किननी है दी और जिस्टेंस किननी लगी दिया थे जी और जिस्टेंस लगी दी साड़ेगो ची 10 तुसी cutting calculation कर दो दो दोनी 4 पाइंदोनी 10 उपर multiply करोगे किना एक सो पच्ची बटा दो एक सो बच्ची नो दहीं दो ना तक सीम कर लो एतो डिक आजएगा बाट पॉइंट पंज वोल्ड तो ए जो राइट आंसर आजएगा option 4 इस दा जो राइट आंसर है next question है तो डेगोल जिससे विच्च है कि ELCB जड़े किन्ने किसम दे ओंदे है नो गंदे है earth leakage circuit breaker जड़ा सी यूज करने हैं to protect the electric shock वास्ते electric fire दी protection दे वास्ते overload voltage दे वास्ते current वास्ते जड़ा सी यूज कर दे है earth leakage circuit breaker ए कह रहा है कि किन्ने किसम दे होंदे हैं a दो किसम दे होंदे है एक होंदा जी earth leakage circuit breaker एक होंदा है आ, सी, सी, बी जिन्नों सी कहने है residual current circuit breaker आर दो बंजनादा है residual residual circuit breaker तो ए दो टाइप दे जड़े यासी circuit breaker जड़े यासी यूज करने है earth circuit breaker एक आगया सा देखोल earth leakage circuit breaker ते residual current circuit breaker ठीक है यह leakage नूँ control करने हाँ से over voltage नूँ control करने हाँ से electric shock नूँ control करने हाँ से जी automatic जड़े circuit नूँ trip जाने की off कर देंदे है अगर तो से इस दी डाइग्राम भी दिख से तो ए साटे कोल है earth leakage circuit breaker earth e l c याने की earth leakage circuit breaker तो ए वाला तुसी दिख सकते हो यह है r c c b residual circuit breaker तो नेक्स्ट कोशिन वेरी वेरी इंपोर्टेंट कोशिन है जिसे विच्छे कि जेकर दिते गे चित्तर विच्छे standard conductor standard conductor नो दिखाया गया है ता तीजी पर्तर तीजी पर्तर तीजी पर्तर ते पर चेड़ी conductor ने जड़ी संख्या ओ किन्नी होनी है यह तो से ही इसदा जो आंसर देना है और बहुत ही वेरी वेरी इंपोर्टेंट कोशिन है इसदा जो conductor ने जड़ी गिंती है उस सदे को एक फार्मूले ना असी calculate कर देना है इसदा फार्मूला ओंदा जी 3x square minus 3x plus 1 इस फार्मूले देना असी जड़ा calculate कर सकते हैं इसे विच चिड़ा X है, X ना असी किदिना denote कर देना है, X आइंदा सा डेकोल number of layer कि यही किन्नी layer दी गल करे कर दें layer 1 दी गल करेंगे, layer 2 दी गल करेंगे, layer 3 दी गल करेंगे याने कि किन्नी number of layer होएगी ते total stand किन्ने होँगे, cross section area किन्न होएगा इसदा ते number of stand जड़े है किन्ने होँगे तो एदा formula अगर साड़ेको इक layer दी गल करेंगे formula में तुम दस है कि 3 x square minus 3 x plus 1 अगर साड़ेको जड़ी layer है वो layer है यह एक ते 1 x square करेंगे 1 का जाना है इत्थे 1 x square करेंगे, x यह कर ला यह साड़ेको आगा 1 3 minus 3, यह cancel होगया, एदा साड़ेको 1 बाच गया अगर साड़ेको layer 1 है अगर x value साड़ेको layer 1 है तो टूटल जड़े strand जड़े किन्य होँगे इदे विच टूटल स्टैन्ड भी किन्य आनगे जी 1 आनगे उनिसी दूसरी गल करिये कि अगर साड़ेको layer एगी है दो, layer एगी है 2 तो जिते आसी x लिखना उथे value करदांगे जी 2 ठीक है फिर असी देखने अभी किन्ने total number of strand जेड़े है किन्ने आंदे है इसा ठीको किन्ना आगया दा square खोलांगे 4 ते 4 ती ये 12 minus किन्ना आगया 6 जमा एक तो 12 चो 6 करदे 6 आगया 6 जमा एक किन्ना आगया साठीको जी 7 total strand इदे विच अगर तुसी आए डाइगराम देखे तो टोल स्ट्रेंड किन्ने आज 7 अगर आसी number of conductor दी गल करिये ते number of conductor किन्ने आगये 6 number of conductor किन्ने उनके 6 तुसी देखे लग लग color दे बेच शो किते दे इस डाइगराम दे विच जीटे टोटल स्ट्रेंड है वह एगे साठीको जी 7 लेकिन अगर नंबर of conductor दी गल कर दे हैं ते ओ किन्ने है साठीको जी ओसाठीको आगया जी 6 हून इस कोशन देखे पुच्छा है उन पुच्छा है तीसरी लेयर जद वसी तीसरी लेयर दा फार्मूला लगामांगे तो एकसी वैलिव की आजेगी 3 माइनस 3 ते एक ना गया 3 प्लस 1 जो फार्मूला दसे है टोटल जिड़े स्टेंड निकालने एक ना गया 3 ते 9 9 ते स्टाइव माइनस 9 जमा एक अगर तो स्टाइव थाई थाई चनौ कड़ होगे ते किन्ना आजेगा साठीको उननी यानिकि इस से विच जिड़े टोटल जेड़े स्टेंड है और किन्ने होनगे जी उननी टोटल आसे conductor दी size इगाल करिए यह की number of the stand perspective layer दे तो किन्य हो जानगे जी स्टेंड उन्हीं होनगे तो किन्य उन्हीं होंगे तो किन्हीं होनगे 12 ऐसे डाग्राम तो तोहीं समय सकती हो इस विच कि जो layer लेयर रहे गिसद्गो जी दो दूसरी लेयर ज़े टोटल जडेय है टोटल स्टैंड किने आगे जी सेवन यह तुसीदिख सक देऊ सेक्षा दोटल देख सकतेया है और इस जो नूमबर ओफ इसे विच जड़ी कंड़क्टर नेजी। इधे विच गंड़क्टर किन्य जूज़ा नेजी। ओन्ड़र में जी बारा तो यह इस जो है राइज आंसर है। उस तो बाद सर्टे कुल आ गया नेक्स्ट कोशन इस फिप्टी कोशन है कोशन नमबर फिप्टी जिसे विच दिता है हुए चितर दे विच हेठां देते हैं विच किस प्रकार दाज है एल सर्कुट ब्रेकर जड़ा यूज किता गया है यह तो सी डाइग्राम दिख सकते हो जो सर्कुट ब्रेकर है इस दे विच एक फिक्स्ट कॉंटेक्ट है एक मोविंग कॉंटेक्ट है इस दे विच एक गैप जड़ा दिख सकते हो और जदो वोल्टेज जनी को कोई शॉर्ट सर्कुट होंदा है यह ते विच जड़ा आटोमेटिक जड़ा गैप जड़ा सर्कुट दे है और एक केड़ा सर्कुट है दसना है कि ए जड़ी डाइगराम है किस सर्कुट दी है तो ए जो डाइगराम दोसी देखिए सकरीन दे ए है यह जी एक्सियल ब्लास्ट एयर सर्कुट ब्रेकर नोसी कहने है एक्सियल ब्लास्ट एयर सर्कुट ब्रेकर एयर सर् सरकुकट ब्रिक्र दे दें तिन सरकुट ब्रिकर सी पढ़ द走了 एक्सयल ब्लास्ट सरकुट ब्रिकर सेकंड़ाइट सड़क ऐक्षॉ और नमबर रिदिआ आ गया एل एियर ब्लास्ट सरकुट उन्हां विचो एक ए सरकट ब्रिकर ए जुन्हों सही कने एक्सयल एकशल depends लास्ट सरकट ब्रेकर जी दे विच की उन्दा है कि इसे विच जड़ी हवा जड़ा जोंका जाने कि हवा जड़ी है प्रेशर देनाल जड़ी है एक्जियल एंगल दे विच जड़ी ये दित्ती जन्दी है और जिज़े विच जड़ी फायर एक्स्टिंग्यूशन जड़ा है नो बचाया जा सकता है तो इज़े विच जड़ी टाइप भी दस नहीं बाकी जड़ी नेक्स्ट लेक्चर दे विच जो सरक्ट ब्रेकर है पूरी डटेल दे नाल एक एक सरक्ट ब्रेकर नो आसी पूरे त्यान दे नाल पढ़ांगे यह पंजाब कोशन ही जड़े टेक्निकल सी उस तो बाद इस दे विच जो ट्वंटी कोशन है ओ पंजाबी लेंगोज दे ही ओ भी तुसी दिख सकते हो जिस दे विचे की हेट देते विच केड़ा ठीक है तो इस दा जो राइट टांसर है जी जड़ी स्पैलिंग तुसी द यह पंजाबी है कोशन तो पुस्पैलिंग दो किसरा लिख दे एए थो मिचे कोशन है काफी सारे आये है next question number 5, जिससे विच हेट लिखे है विच काला, शब्दा जिड़े वरोधी है ओकि योंदा जी, गोरा next question number 6 है जिससे विच दसा है की हेट लिखे है मुहावरे हथाँ, दे अथाँते, सरो जमाना एपूरा मुहावरा वजन दा है हत्थां थे सरों जमाना हेट लिखें विच्चों सही शवद दी चौन करो सही शवद है जी तिनका तिनका शवद जड़े स्पैलिंग वाइस तो सी देखना है कि यह सही है उस तो बाद हेट लिखें विच्चों सही शवद दी ही चौन करनी है बेलदार बेलदार किसना लिख सब्सक्राइब सब्सक्राइब समान अर्थी शव्ध जड़ा तो से यूज्सकर नेटर नेक्स्ट कोश्रेन नुवर बारा है विचों केड़ा ठीक है गलतए बहुझा भी सारे वर्डसरे नेक्स्ट कोशन है कि हेट लिखें विच्चों पूर्खा खुर्पा शब्द दा समान अर्थी शब्द ते नोसी कहते हैं जी रंबा यह उप्षन इस दा राइट आंसर है नेक्स्ट कोशन नुबर 16 जिसे विच्च हेट लिखें विच्चों सही शब्द दी चौन करो आजाएगा जी सकत नेक्स्ट कोशन नुबर 16 खाली स्थान विच्चों सही शब्द विकल परोदे आएगा कप मेज उत्ते रख देओ आप्शन फर्स्ट इस दा जो है राइट आंसर है नेक्स्ट कोशन नुबर 19 जिसे विच्च हेट लिखें विच्चों सही वाक दी जड शामा टल गया उस वाद है हेट लिखें विच्चों केड़ा हेट लिखें विच्चों केड़ा गलत है ते आजाएगा कलाक एगलत बाकी तरतीब मुश्किल हासा एग बिलकुल सही है तो पंजाब दे आर्थिक सर्वेखन 2021 थे 2293 पंजाब विच साल दो जार बी थे की विचे हेठा लिखें विचे किस दा उत्पादन सब तों बादसी ते आप्शन आम्ब किन्नू केला ते अम्रूद इस दा जो राई टांसर है जी किन्नू नेक्स्ट कोश्चन कोश्चन नमबर दो है जिस दे विचे कि पंजाब दे मालवा खेतर विच बगदा का गर्द रया अंत विच डैश सतलुज विच रहल जन्दा है थार मरूथल विच अलोप हो जन्दा है ते इस दा राई टांसर है जी पंजाब देव मालवा खेतर विच बगदा कगर द्रया अंत विच थार मरुथल विच अलोप हो जन्दा है option second is the right answer है next question है कि हाल विच होई है पंजाब विदान सवाद दियां जो चोना दोजर बाइद विच आम आदमी पार्टी ने किनिया सीटा जितियां सी इस जो राइट टांस रहा है जी 92 total सीटा 117 उन दियां जी पंजाब दियां विदान सवाद दियां जिदे विच आप दीजडी पार्टी है उन 92 सीटा जडियां जितियां next question number 4 है जिस दे विच है कि पंजाब दे कबाईली खेत्रा विच मुक्तोर ते अराय सिंग बाजीकर सांसी अते लोबाना कबीले दियां औरता द्वारा हेट लिख्यां विच्चों केडा लोक नाच किता जंदा है ते ए आजंदा है सा आंसर जी सम्मी सम्मी लोक नाच नेक्स्ट कोशन है पंजाबी पाशा हेट लिखियां पाशा मादे केडे परिवार दे नाल सबन दित है या जी इंडो यूरोपियन इंडो यूरोपियन फर्स्ट इस जो है राइट आंसर है नेक्स्ट कोशन है कि पंजाब सरकार ने राश्ट मंडल केड़ा दोजार बाई दिविच कांसी तगमा जितन वाले बीट लिफ्टर लेई चाली लख खुर पे दे नगद रिकार्ड दी गोशना कीती सी तो ओखिलाडी दा की नाम सी ऑप्शन थर्ड है जी हर जिंदर कोर हर जिंदर कोर ऑप्शन थर्ड इस जो है राइट आंसर है नेक्स्ट कोशन है कि मुद्ग की दी जड़ी लड़ाई है कोदो शीरू होई तरह जो राइट टांसर आज़ी लड़ाई जी ठारं सो पैंसाली इस वी दे विच शीरू है जो लड़ाई है East India Company जो अंग्रेजन दी East India Company और सिखा दे विचकार ए जड़ी लड़ाई होई और मुद्ध की जड़ा शेर है जा नगर कहलो ए जड़ा शेर फिरोजपूर पंजाब दे जो फिरोजपूर जिले दे विच ए एक शेर दनाय है मुद्ध की ते उत्थे जड़ी है लड़ाई ठारां सो पंजाली दे विच होई ए इस्ट इंडिया कंपनी ते सिखा दे विच जड़ी है लड़ाई होई नेक्स्ट कोशन है कोशन नमबर आठ है जिसे विच है कि रास्ट मंडल खिड़ां दो जर बाई विच पंजाब दे किन्ने खिडारियाने चांदी दा तगमा जित्या दे इस दा जो राई टांसरा जी तिन खिडारियाने चांदी दा तगमा जड़ा जित्या ते नेक्स्ट कोशन है कि पंजाब सरकार ने सोला मेई दो जर बाई नू अपनी किसम अपनी किसम दा पहला पब्लिक इंटरेक्शन प्रोग्राम जड़ा शुरू कि ता है उसे नाम रख एसी लोक मिलनी जिसे विच पगवंत मान दी ज़िटी सरकार है ए जो लोकां दे जड़े मसले सी लोकां दी जड़े प्रॉलमा सी उना नू सौल्फ करन दा टीचा रख ए गया चैनि कि लोकां दी जो मुश्कलां सी उना नू पंजाब पवंदे विच लोग का निया शिकाइता नूँ उथे सुनेया जन्दा है ते नाली उना दा जड़ा निप्टारा किता जन्दा ही ते इस करके इस दा जो नाम दिता गया लोग मिलनी नेक्स्ट कोशन है कि चोवी तो लेके 26 दिसंबर 2021 तक बाबा हर भलब संगीत संगेलने किते हुए ऐसी जलंदर शेयर दे विचे ऑप्शन सेकेंड जो है इस दा राइट आंसर है उन उस तो बाद आगे साथ देखो जी नेक्स्ट कोशन आगे रीजनिंग दे तो रीजनिंग दे कोशन नमबर वान है जो तुसी सकनी दे दिख सकते हो जिस दे विचे कि एक चितर दिता गया है जिस दे बाद चार विकलब देते गई है इना विचे के दरपन जिन्नों से मिरर कह सकते हो जा दरपन कहलो एक्स वाई लाइन है इस दे उपर ते इस दे कहनदा है कि उख विकलब चुनों जो दिते चितर दे सही दरपन प्रतिबंब दे चितर नाल मिलदा है तो देखो जी जो तो मिरर है ए मिरर रखे है जिन्नों से कह सकने है कि दरपन और ए तुसरी डाइग्राम चे नीचे चार आप्शन देते है और चारा मिच्छो कोई एक आप्शन जड़ा हो सही होएगा जो तो सा डेको ड्रक रखोड़ाम गेना है तो से आप्शन चाहां घरे मिरध न रखैओका eat ये आजान धातकर रसाइदा का जीरे टिसे तो सबर्ड़ाइद यो ऑक्षन पर्स्टभारा चीजरे के वह सही ऑप्शन फिस्टरिक्छ है चारा अल्ट लागर के याग्या वस्वाद आ गया सा डेको जी जैडड आ गया उस सुछाद आगया सा डेको बन जा नहीं देयर डीरेक्शन घड़ी है उस चेंज हों दी है century copper उस तो बाद आपकोल सेवन आएगा तो इसाब नएज़ा तुसी आंसर जड़ा ग्यस कर सकते हैं और उप्शन फरस्ट जो इसदा राइट आंसर है रिजनिंग टाइप कोशन दा नेक्स फोशन नमर्बर दो है जिसे विछ दित्ते के चितना विछ वरगह दी कुल संख्या द बाद हो गया छे हो गया सातो हो गया आठो गया नौ गया एक बार वाला हो गया लाग किन्ने वर्ग हो गया दास आप्शन फस्ट जो है इस था राइट आंसर है नेक्स्ट कोशन है कि उह विकलब चुनों जो तीजे पद दे नाल उस तरह सवंधी था जी में की दूजे पद पहले पद दे नाल जिसना वर की पहला देतां वर्ग तरकॉन वर्ग इसना जोंदे तो कि उनी की वर्ग दी विच चार भूझन मते भावच तैन थी तो वज नौन वर्ग उस वाद आगया अचयr भूज पर दिते खे बूरुज सर कांप से have यह घंए नों चार बूज सा नमबर चार है जिससे विच है कि ए तो नो पॉइंट देते दे है इज नाज दुसीन solve करना है जी में पहले देसे कि R प्लस जो सोरी R प्लस S दा अर्थ की है कि R S दी पहन है R प्रतिशत S दा अर्थ है कि R R जड़ी S दी मा है R गोना है जनी R and S दा अर्थ है कि R S दा पित है ते R डिवाइड S दा अर्थ है कि R S दा पति है ए रिलेशन देखके ते नीचे जड़ी equation देती है तो उसे इननों जड़ा solve करना है हुन सब तो पहला तो उसे देखको पहला तेर्बार से रिलेशन लेया K ते L दा है K ते L यानी K and L ते and relation कीता सब्सक्रत्रक्राइब भिर यहां कि R सरी जड़ा वह च्विए और इस के से विग चेहां है L फादर हो गया ते नीचे की आ इन्हेंल सब्सक्रान के और यह चेह आर, ऐसा दा किया गया, पती, ठीक है जी, एथे आजएगा M, M जड़ा, ओकी आगया, पती आगया, L दा, ते पती पती नहीं नहीं सी, सामने सामने रख दें, सेम जनरेशन दे विच रख दें, उस सो बाद आगया सा डेकोल, M परसेंट N, M परसेंट N दा मतलब है, कि आर जड़ा, बच्चा N आगया, और वहीं नीचे रख लाँगे, ठीक है जी, ए इना दा किया गया सा डेकोल, M, M किया गया, M, ते N किया गया, N जड़ी है, ओ, इसे विच जो, है चीज मेंचन किते है, कि आर परसेंट दा रथ है, कि आर, S दी मा आया है, ते हुने इसे विच क आजएगा, जड़ा, N ते जड़ी मां कोन होगी, M, उस वाद N प्लस O, ते N प्लस O, दा मतलब है, कि आर, S दी पैन है, तो, इदी जड़ी पैन है, O कि आगी सा डेकोल जी, O, ते यसी लिग देने है, O, ठीक है, A, पैन परा होगे, इना दी जड़ी मेन, जने की सेम जनरेशन है, O, ते के दा की देशन है, उस अनुए थे क्लियर नहीं है, कि ए लड़का है, जा ए लड़की है, ठीक है, और इदे बिच्चा कि अगर, L लड़का है, ते के दे ओ दा दा बनेगा, अगर L लड़की है, ते के दे ओ दा रलेशन की बनेगा, नाना, तो दोनों पोसिबिल्टियां इस ऑप्शन देवे चोन गया जानती आजेगा दादा जाजेगा नाना ऑप्शन थर्ड जो है वो इसता राइट आंसर आजना नेक्स्ट कोशन है कोशन नमबर पांज जिस देविच तुसी दसने की ममता अपने कार्थों एन्नों तुसी जोदो भी है से क करदे है पहला ही डिरेक्शन कर लेना इस नों लेन नौर्थ जाने की उत्तर सौथ फेनों करने जी दक्खन और ऐन्नों करने आए ऐसी इस्ट औरव फेन नों ची कहने जी वेस्ट जानी की पश्यम सबतो पहले की ममता अपने का तो चलना शुरू कर दी है ता दग्कन वाल 10 दास्य मीटर जन दी है तो डखन कि दर है एद नीचे आ गया दखन के ना जल दिया 10 मीटर उस तो बात की कह रहा है कि उस सज्जेपासे मुड़ दिये हुने इता देखो जो दो एदन मुड़ी ता सज्जापासा केड़ हो गया ऐवाला सज्जापासा मुड़ के कि दा जन दि यह पची मीटर फिर पच्ची मीटर जंदि ऐसी ड्रेक्शिन हो गे फिर वो दवारा सज्जेपा से मूड़ दिया है इस डिरेक्शन चाह गया सेट कि निजल दिया 15 मीटर एथो तक दासा तो यह ते कार लो 15 मीटर चल दिया 15 मीटर चल दिया आथे और पहुंच के तां उस देकार दे मंदर किस दीशा देवेच है उसकार देवेच ओ ए मंदर दे पहुंज़न दियर देखो ए जड़ा पॉइंट कित है लाइस करेंगी दा उत्तर ते पश्म देवेच उत्तर ते पश्म देवेच मused दे इस दा जो राइट आंसर है हार्ष लीना दा पती है शुबम हार्ष दा पुत्तर है ते करण शुबम दा प्रा है ते पुश्पा करण दा सबंद दसने सब तो पहला तुसी देख लोगी पुश्पा अहीं यह लिख लेया पुश्पा पुश्पा लीना दी सास है ठीक है जी पुश्पा जड़ी है ओ लीना दी सास है ते इदा मतलब है कि एथे उनना दा बेटा होएगा एथे यसी लीना कर लने है थे यसी लीना कर लने है ठीक है जी उनना दी नू सेम जनरेशन है हार्ष लीना दा पती है ते एथे आ गया हार्ष ठीक है जी हार्ष आ गया उस बाद शुबम ते हर्ष पुत्तर है ठीक है जी एदे आगे शुबम ते हर्ष ए पुत्तर है उस्तो बाद करन जड़ा ओ शुबम दा प्राय है करन जड़ा हो शुबम दा प्राय थे तुसी करन भी कर लो उस्तो बाद पुष्पा दा करन दे नाल की सबंद है तो तुसी देखलो ए इना अदर लड़का हो गया, एह लड़के दे बचे हो गया और ए आ गया करन ते करन ए की बन गया जी दादी आप्शन की आजएगा सर्डेगल 4 इस जो राइट आजएगा जी option fourth आगे साड़े को जी दादी next question है very very important है जिसे विच केड़ी संख्या दिती गई है ते संख्या लड़ी विच कंप्लीट करना जड़ा कोशन मारक है तुसी यह देख सकते हैं बारा चत्ती कार्ट स्थासी 114 इजड़ा कोशन मारके जड़सना की आएगा तो बहुत ही सींपल कोशन है सब तो पहले तो सी जो दो कोशन करने बारां आ गया च्छती आ गया अकाठ आ गया स्थासी आ गया limited एकसो जो ना अगया पहला से दोंना वीच गैप देख लएना हो da चोवुदा चोवी दरफे बारां चती फिर इहता आ गया करने गया आ up अगया 25 आ फिर एधा इदा गैप देखने आगक इंदा गया 26 प्र एदा तर इदा गैप देख लने आई तो एदा गैप साद्गो किना आगया गे गे- 57 किना गैप आगया गे- सताई दा तो next जिएड़ा गैप है सीरिल ना देख रहे हैं चोब फिर पिर 54-76 यसरेब यह dzisiaj तो next gap किना अठाई दा तोसीत 114 विच्छ जो तुसी गिन्ती है और किन्नी है तो तुसी है गिन्ती नो कौंट कर सकते हो देखो जी अगर तेरे को ना आ गया 1-2 ठीक है जी 2 ते फिर 1 पूरी this बन गया 3 तीन तो बाद एक है पूरी बन गी 4 4 तो बन गी 5 5 तो बाद है अगयर यह नौट वाद एक थोड़े को बनगी कंप्लीट आजेगी तोड़ेको एक उपर वाली आजेगी ग्यारा तिक बारा जनिके टोटल जड़ी है तो अट्रीकों ना बनने है अगर तुसी नू त्यान नल करो यह थोड़ेको बारा इसदा जो है राइट आंसर आजना है नेक्स्ट कोशन है जिसे विच फीर दरपन वाला कोशन आा गया जिसे विची सीमपल कोशन हैं न दग जिसना ए एयरो वाला ये वाला जो shaded part है ओ थोड़े कोल की साइड देवे चाना है इस चीज दा तुसी तिया रखना है और ए कोशन देवेच पहला तुसी कोशन पढ़ लो जिसे विदस है कि हेठां देते विच दरपन AB लाइन है रख्या गया है ते चुने हो चित दा सही प्रतिबंब जड़ा बन वो सब तो पहला एवाला पारट आएगा उसको बाद आएवाला पारट आएगा अगर तुसी दा आंसर या दिख सकतेयो ओप्षन जड़ा थर्ड जो इससा राइट आंसर आजएगा नेक्स्ट कोश्चन है साडेकोल कि ए केडा चित्तर दिती गई चित्तर लड़ी नूँ पूरा करेगा ए जो डाइगराम तुसी दिख सकते हो केड़ी डाइगराम तुसी यह ते फिल करोगे ताकि इस दा जो आंसर है पूरा मैच हो जगा अगर असे थर्ड वाली डाइगराम चुक दे हैं ते पूरी जटी डाइगराम जड़ी है ते फिटो जंदी है ते ऑप्शन थर्ड जो इस दा जो है राइट आंसर आ गया उस तो बाद है साडेकोल नेक्स्ट कोशन मैथमेटिक दा गया दस कोशन जड़ी है मैं देना सबंदे दोने हैं जिससे विच्छ चार परसेंट पांच परसेंट दियान लगा तार छोटन देती हैं कि यहां ते एक सिंगल छोट दे बराबर दसना किनना होएगा ठीक है जानी कि साडेकोल दो डिसका दो डिसकाउंट है कि मालनो एक एकस चार परसेंट है तो एक वाई जड़ा हो पांच परसेंट है दोना डिसकाउंट अनो असी प्लस का लेना है एकस प्लस वाई फिर एकस गुना बाए बटा सो ए फार्मुले देना असी जड़ी है एकुलेंट डिसकाउंट जाने कि यह कल्कुलेटर कर सकते हैं, तो इन्हों सी इस तरह थोड़ा क्लियर कर लेने हैं, उन ए प्लस बी ते की आजाए कि साथ को चार जमा पांच, जोड़ा मैं जमा कराया, उस वद माइनस है, चार गुना पांच बटा 100, एक इनना आ गया जी नो, तो इदी कल्कुलेशन करो कि ब इदी बटा 100, 0 ना 0 कैंसल होगी, इक बटा 5, तो इक बटा 5 दी वैली पिनी आजे कि 0.2, तो जोड़ा तुसीं, नो दी विच्चों, 0.2 नो मैनस करोगे तो यह नो वैली उस तरह करके मैनस कर दोगे तो किना आजेगा साथ को जी 8, किना आ गया, आट एक इना आगा साथ क आट पॉइंट आट परसेंट, 8.8 परसेंट इस दा जो है, राइट आंसर आजे गया, नेक्स्ट कोशें नंबर साथ देखो लागा जी, सेकंड जिस दे विच्च है कि ओन सेलिंग एन आर्टिकल 360, मतलए कि सेलिंग मतलए कि वेच मूल कहा सक दियो, वेच मूल किसे आर्ट pasta प्राइज निकालनी है, जाएन कि खरीद मूल करना है, cost price जानकी खरीद मूल करना है, तो खरीद मूल दा साथ देखो formula बारन बार जोट को कोश्ट प्राइज गरनी है, आज अई आदर साथ देखो, selling price घौना Any 패 जो, सो माइनस, loss प्राफिट हो, फ्रेज प्लस देनने है, loss हो जगा थे माइनस कर देना है थे वैली पूट कर लो दूसीं सेलिंग प्राइस यानि कि भी एच मूल तीन सो सथ देता है गुना सो ते लॉस किन्हें दास परसेंट यानि कि दास आजेगा थे सो विच्छो दास कड़ों के किन्हें आगा जी नबे एदी कैलेकुलेशन कर लो नो चो का शती चाली आगया चाली गुना दास पर अटेक वांसर आजेगा जी 400 इस जो राइट अंसर आजेगा उप्षन थर्ड इस जो राइट आज़ेगा 400 आ जी कोस्ट मुल जानि कि खरीद मुल उससो बाद अगला कोशन है कि इक ट्रेन है वो ट्रेवलिंग कर दी है ए किन्य है इस पीड तुसी कह से कि चाल ठीक है जी चाल कहलो जा शुट कहलो ठीक है जी और इस जड़ी स्पीड है उन्हों हैशने डिनोड करते हूं कि नीया पच अटर किलोमेटर प्रती घंटा तेकंद किन्नी सेकेंड वेच एजड़ इन्नी डिस्टेंस जड़ी हाँ कवर कर कि डिस्टेंस किनी देती है तिन बटा चार किलो मेटर यह थे सब तो पहलना पॉइंट यह समझने वाला है कि सदेखो जडी स्पीड है और डिस्टेंस दा जुनुट देती है किलो मेटर ताइम असी करना सेकेंड देच तो यह जोदो भी कोशन इसना दाया थे सानों मीटर ड सेकेंड दारेशन बंदा है ते किलो मेटर ते नाल आर दा आवर दा रिलेशन बंदा है तो इस कारण सब तो पहला आसी जडी स्पीड है एन्नों असी मीटर प्रती सेकेंड वेचे चेंज करांगे और डिस्टेंस नों मीटर देच कर दांगे ते फेर आसी जड़ा टाइम जड़ा बड़े अराम देना जड़ा phiskaेल्कुलेटर कर सक देचा तो थो सब तो पहले आसी स्पीड नों करने है स्पीर साथ को के निया पचसींटर किलो मैटर प्रती घंट तो जदो असी एन्नों मीटर प्रती सेकेंड ऊसे करना है ते इन्नों आसी की कर दना है गुना कर कर देने आप चत्तर गुना पंज बटा अठारा देनाल गुना कर लो ते यह बंजन दा मीटर पर सेकंड अनो तुहीं मल्टीप्लाई करो कि यह आगया थाटको 305 बटा थारा मीटर पर सेकंड यह आगी अधीजी स्पीड होना सी डिस्टेंस कैलकुलेट कर लिए डिस्टेंस सानू डिना डिनोड कर लेने किन अधीज तेन बटा चार किलो मीटर ते किलो मीटर नो मीटर चिकन वह कर आगे एक हजार मीटर आगेया रहे हैंनु कैंसर कर दो पच्ची चो का सो दोसो पंजा 2205 गुना कि इन डिस्टेंस किनी यह आगी साट ही को लघ सत्सो पंजा मीटर होना सी टाइम जीड़ा कल्कुलेट कर सकते हैं ठीक है जी टाइम बेसिक फार्मुला हो गाइब यह स्पीड की ब्राबर हो निया स्पीड जा फार्मुला नहीं दिस्टेंस भाई टाइम यह याद रखो जो दोसिस दे विच टाइम करना हंगे ते टाइम दी वैलिव की 65 कि केल्कुलेट किती ही 375 375 बता अठारां तो जदो तुसी इती ही कैल्कुलेशन करोंगे 700 अगया थारां उपर आगया थे 375 थल्ले आ जाना के तो ही पंदर ना नाल कैंसल कर दो पंद्रो पांजा एन्नों तुसी कैंसल कर दो पच्ची युद्ध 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 युद नमबर चार है जिसे विच्छ है कि एक दुकान दर अपने माल ते खरीद मुलतों पांच परसेंट वाद अंकित करदा है पर नगदी लेई ओधास परसेंट दी शोड़ देंदा है ते उस शुद काटा प्रतीशत जड़ा ओ किन्ना होएगा यह तुसी इस कोशन देवेच दस नहीं की कफियाएग अगर से मालोगी कौस्ट्स पराईज कौई भी शीज यजडा कोस्ट्स परेज़ सा मतलब कि करीद मुल्यक अगर अशह दुक है टेड़ शे जड़ा मारक् इड़ा मार्कित प्रेज ओएगा डिन अंकित कर रहे हैं मार्किट प्राईज किना बनेगा सो गुणा पांज पर्सेंट उन मतों सिद्ञ जमा पांज पर्सेंट उन मतए है। तो selling price जदो असी calculate करांगे 105 देदा आगया market price तो जदो ओ 10% जड़ा discount दे रहे है 10% की दे रहे है discount तो अधी तुसी calculation करोगे 10 ना 0 cancel हो जागी 105 जदो तुम पॉइंट पेच कर लो 10.5 इदा जोदो difference निकालोगे आई ना थोटे को 94.5 याने की selling price होदी किन्न होगी 94.5 तो उन चीज़ क्लीर होगी जड़ी चीज़ जोन वेच्ची है 94.5 ठीक है जी तो उधी जड़ी cost price की नहीं ही और cost price ही 100 अगर तो ही ना था difference करोगे तो एक ना जाएगा 95.5, बच प्रिया 5.5 एक ही हो गया था लॉस, बच पॉइट लॉस जदो अंशी लॉस पर्सेंट करने है ते formula क्यों है लॉस गुना cost price grade सो सी खरीद मुल बटा आजन दा सो सो ना सो कैंसल हो गया पांच पॉइंट पांज प्रतिशा तो आप्शन थर्ड इस दा जो है राइट आंसर आ गया नेक्स्ट कोशन नंबर पांज यह जिससे विच गी उस खिया पता करो जिस नों तेंसो दी दास परसेंट विस जोड़न दे नाल प्राप्र संख्या दाओ 603% सबतों पेलना दुष्टी कैल्गुलेशन करों कि Cl310 ृचम्त अगर आई दी- गेल्यृशन करिते 31010 साथे को वैलियू और दी घी 3 अगर दुष्टी कैल्गुलेट करना दूकि li आगा 3010 10 जाणे कि एधि वैलीव किनी आजानी है जी 180, तो हो नहीं equation बना सकते तो ही, कि कि अधिक उस संख्या पता करो, जिस जे विच ए जोड़न देना, कोई संख्या जोड़ना, कि इदे चिछ संख्या जोड़ना, 310 परसेंट, इज संख्या जोड़ना है, कोई X, जिदे साथे को संख्या प हुआ है, राइट आंसर आगया, नेक्स्ट कोशन नंबर है सटे कोजी 6, कि जेकर, दस वस्तुआ दा खरीद मूल साथ है, दस वस्तुआ जड़ना खरीद मूल है, और सत वस्तुआ दे बेच मूल दे बराबर है, तो तो इस दसो लाव जां काटा प्रतिशत दसो कि लाव हो बाभी सिंपल कोशन है, होनिस कोशन नो करंदेवेच आगर खरीद मूल है, उसी कहने है, भे Spirit मूल अगर एक आटिकल फरीद मूल मल लाव मल लने की की एक अग। एक एक आटिकल दा मूल्ब कास्ट प्राइज ऑगाइक है, अगर सा डेकल आटिकल दस आटिकल है, दस वस्त है कि इस जड़ाद दस फ्रेड मुल था ऐट सात बस्तौंजान सेलिंग मुल दे बबर दा मतलब ए सेलिंग प्राइज ऑफ साथ आर्टिकल दा सेलिंग प्राइज उ ऐस जडें प्राइजिन कि कोश्चन बेचे की देउन देता गया selling price होगी साथ डिखोल की selling price जड़े साथ आर्टीकल है इना दरेट आ गया जिदास cost price अगर ही साथ आर्टीकल दा कड़ांगे दो किना जना साथ क्योंकि एक आर्टीकल दी cost जड़ी हैं सी एक कुर्पीय लेट किती है तो इना दर तुसी देखलो हुन एस selling price जाद है cost price जड़ी काट्टे इस case विच की होगा साथ प्रॉफिट किना हो गया दास विच्छो साथ कड़ा लो किना आ गया तिन ए तुसी परसंटेज निकालना दा था ते परसंटेज दा फार्मलों दा कि जिननी सा देखलो प्रॉफिट आया थे बटा सदेखलो आजेगा cost 100 नीचे की आजेगा आजेगा थे परसंटेज रहें कोस्ट प्राइस किन्ने आर्टीकल ले रहे हैं साथ आर्टीकल दी गाल करें करने हैं यह जाएगा सट को तेन सो बटा साथ तेन सो बटा साथ नू जो तुसी तक्सीम करो कि देदा आंसर आजेगा option 4 जिमें की 309 तुसी साथ दिना डिवाइ साथ परसंट यह लाब दिवेच आए क्योंकि इस केस विच क्यों गया प्रॉफिट ऑप्शन फोर्थ इज़ा जो है राइट आंसर आ गया उस तो बाद नेक्स्ट कोश्चन है कि एक व्यक्ती तेन किलोमेटर प्रतिक एंटा दी चाल देना नो किलोमेटर थे पांच किलोम मिटर प्रतिक निदुटा दी चाल देना थी किलोमेटर था था फांसला ताया करता है एली तुसीों स्थै़ ओस्थेड उस्थैज वीच पीड ओस्थैदी इदा फर्मुला की हुंदे फ्लयों सी टोटल डिस्टेंस कर दिये जों नीचे कर दिए टोटल टाइम तोटल डिस किलोमेटर एक है इननों सारे नों अगर आसी टोटल करिये साथ टोटल किना है चौंट 64 किलोमेटर आंदा है उन असी कड़ना जी टाइम ते टाइम सानु बदा कि दे बराबर हों दे डिस्टेंस बाइ स्पीड डिस्टेंस बाइ स्पीड ते उन देखो यह पहले केस विचे किनी है नौ स्पीड किनी ही तेन टाइम निकल गया दूसरे केस विच भी टाइम कर लो दूसरे विचे डिस्टेंस किनी है ते नाली प्लस का दनिया पच्ची ही ते स्पीड किनी ही पांज फिर तीसरा केस आ गया डिस्टेंस किनी ही ती स्पीड किनी ही दस ठीक है जी वह न सद्धेको जड़ी कैलकूलेशन जड़ सद्ध को टाइम आ गया इका गए जिनौ वटा तेन आ अगर तुसी नौ इतना भी कैलकूलेशन कर लो सिद्धी कर लो कि नौ गैजिन ए खहले करें मैं ती वटा दास तेन तीन आ गया नू डिवाइट किता पच्य पच्य पच्ची यह आ गया ते जीरो नहीं जीरो केंसे लो किन्न आगया सब्सक्राइब टाइम आगया सब्सक्राइब कर दिक अधिग जी ग्यारा टे असी होने उन्हें जड़ी आवरेज करनी है तो एवरेज दा फार्मूला सी लगाने आवरेज स्पीड कड़ना दा फार्मूला यह उन्द है टोटर डिस्टेंस टोटर डिस्टेंस चोंट आगी टोटर टाइम किन आगे जी ग्यारा जो तुसी इन्हों डिवाइड करोगे तो आटेक वाँसर आए ना है पांच सई नो बटा ग्यारा किलो मीटर प्रती गेंटा यह जो है राइट अंसर है नेक्स्टेंस नमबर अठ यह जिसे विचे नो सर्ल बनाना है ते अन्हों तुसी सॉल्व करो वन प्लस वन बटा इन्हों तुसी नीचे बाट नू सॉलब करोगे ते यह एल्सीम लोगे एक नाइना तो आटेको जी तेन बटा दो तो एन्हों जो तो फ्र राइट आंसर आजएगा पांज वटातेन इस दा जो है राइट आंसर है उस्तो बाद नेक्स्ट कोशन है कि जेकर एकस वाई तो 50% का टैते वाई नाल एकस दा एकस वद किन्ने परसेंट होएगा कोशन वीच के एकस जेड़ा ओ 50% जेड़ा काट है किदे नालो वाइ नालो तो मान लो अगर आशी यह नो लैट कर लेने है तो एक्स भी वैविक नहीं होएगी पंजाब क्यूंकि यह 50% काट है जो तुसी टोटल इदी परसंटेज वेच वेचे कर वैल्यू निकालनी है पंजाब बटा पंजाब टोटल पंजाब ही गुना सो कैलकोरिशन करोगे ते किन आगे पंजाब ना पंजाब गैंसल हो इना किन आए ना जी हंडर्ड परसंट इस जो है राइट आंसर आजाना नेक्स्ट कोशन नंबर टेंथ है जिसे विचे की एक शेर दी जड़ी अवाद्धी है और दो प्रतिशत प्रति साल दिनल बद्धी है जेकर मजूदा अवादी आगे साथ देखो जी एकवञजा लख किन ही शाल पैला ती जड़ी अवाद्धी है ऑद तुसी दसनी है किनी होए वेगी तो इननों कोशन नों बड़े असानी देना तुसी बहुत ही पर टंग देना कैलकूलेट कर सक देओ तो उसी मानलो कि इदी जड़ी टोटल अबादी असी लेट कर लेने की 100% ही हर साल जड़ी है किन्नी वददी है 2% तो 100 जड़ी है 2% कड़े हो गे ते 2 हो जाएगा ते टोटल किन्ना हो गया 102% ठीक है जी 102% तो 102% जड़ा एक की दे बराबर आना पांच लख दास हजार दे एक कोला आना अगर आसी एक परसेंट दे वैलिव कर दाँगे एक परसेंट दे वैलिव किन्नी आएगी 5,10,000 बटा 102 तो जड़ु असी 100% दे गड़ाँगे ये दे आगे 1% परसी लेट किन्ना गे ता ही 100% तो जदो असी 100% थी value निकाल लांगे, तो इस अटेगो किना आजेगा, सो गुना पांच लग दस हजार बटा से अटेगो किना आजेगा, एक सो दो, एक परसेंट नहीं, तो जदो सो परसेंट था कड़ा हैं, तो सो ना मुल्टिप्ला ही हो जाना है, अधी तुसी कटिंग कर होगे तो अटेगो आजेगा आजेगा, पांज लाख ऑप्शन, थर्ड इस अटेगा राइट आजेगा आजेगा, तो ए यसी इस अटेगा पेपर कंप्लीट कर चुके हैं, अगर तो नो वीडियो अच्छी लगी ते वीडियो नो लाइक और शेयर जरूर करना, तानवाद जय हिंदा